नमस्कार दोस्तों, तो इससे पहले हमारा जो है जो सुंडा वाला काल चल रहा था अपना सुंडा अध्याय, तो सुंडा अध्याय को दोबारा हम लोग आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि भैया जो पहले हमारा सुंडा का पोर्शन कुछ छूट गया था इंटमोलॉजी, हालांकि हमने स्टार्ट तो उसमें कर दी थी लेकिन कंप्लीट नहीं हो पाई थी, टाइम जो है अपने पास कम था, नेक्स्ट डे अपना पेपर था इसलिए जो है, और उसके बाद आज तक हमको टाइम नहीं मिल पाया, उसके लिए पहले तो माफ़ी चाहते हैं, इतने दिन आप, आपको समय नहीं दे पाए, लेकिन अब आपको जो है समय दिया जाएगा पूरा पूरा। अब आपका जो है पी जी टी वाला और जो है कोशिश करेंगे इसके अलावा जो है आपका जो UPPSC वाला पोर्शन है, मतलब सॉरी यूपी ट्रिपल एस सी वाला जो पोर्शन है, इस पे जो है हम लोग अध्याय करें, ठीक है, काम करें, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी जो हमारा पेट वाला एग्जाम होने वाला है, कि पेट का एग्जाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जीएस वाला पोर्शन हम आपको कोशिश करेंगे कि एक एक दो दो क्लास में जो है जो इतना इंपॉर्टेंट हमारा टारगेट है उसको कंप्लीट करवा दें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके फंस जाएँ उसी से, ठीक है। अब हम लोग इंटमोलॉजी की बात करते हैं, तो इंटमोलॉजी में अगर हम लोग बात करें N P V is the used for control, तो भैया लेपिडोप्टेरान इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए हमारा क्या न्यूक्लियर पॉलीहेड्रल वायरस यूज किया जाता है। भैया क्वेश्चन भी आया था, ठीक है, न्यूक्लियर पॉलीहेड्रल वायरस एनपीवी किसके लिए, लेपिडोप्टेरान इंसेक्ट के लिए, खासकर किसके लिए, बॉरर के लिए हमारा यूज होता है, ठीक है, रूट बॉरर के लिए हमारा क्या एनपीवी यूज किया जाता है। आगे अगर हम लोग बात करें bud necrosis is in groundnut is transmitted by, भैया जो बड निक्रोसिस नाम का डिजीज होता है इसको ट्रांसमिट कौन करता है भैया, तो थ्रिप्स नाम का हमारा जो कीड़ा होता है, थ्रिप्स टैबिकी नाम आप लोग सुने होंगे, थ्रिपिडी फैमिली का, थाइसनोपटेरा का, ठीक है, वो हमारा क्या है ये भैया बड निक्रोसिस में भैया ट्रांसमिटेड करने का काम करता है। बड निक्रोसिस लगता किसमें है, तो भैया याद रखना किसमें, ग्राउंड नट में लगता है। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर कहने का मतलब भैया हिंदी में इसको बोलते हैं क्या, द्विनाम पद्धति। द्विनाम पद्धति का मतलब भैया क्या है, द्विनाम पद्धति का मतलब भैया क्या होता है, द्विनाम पद्धति का मतलब होता है भैया किसी का भी जब हम लोग क्या लिखते हैं साइंटिफिक नेम, तो उसमें जो हम लोग दो चीज़ें यूज करते हैं, आगे हम लोग लिखते हैं जीनस और पीछे हम लोग लिखते हैं क्या स्पीशीज। कहने का मतलब अगर जैसे आदमी का नाम क्या है होमोसेपियंस, तो होमस हमारा क्या है, जिसमें होमो हमारा क्या है जीनस है और सेपियंस क्या है स्पीशीज है। जैसे गेहूं का नाम साइंटिफिक नेम क्या है ट्रिटिकम एस्टिवम, तो ट्रिटिकम जीनस और स्पीशीज क्या उसमें एस्टिवम। कहने का मतलब है जीनस और स्पीशीज से मिलकर ही क्या बनता है साइंटिफिक नेम बनता है। और ये बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया किसने था भैया, कैरोलस लीनियस ने दिया था। जो कार्ल वान लीनियस या कैरोलस लीनियस जिनको आप लोग कहते हैं, इन्होंने सत्रह सौ इक्यानबे में अपनी किताब लिखी थी क्या, सिस्टमा नेचुरी। सिस्टमा नेचुरी इन्होंने लिखा था, उसका दसवां सेट आया था सत्रह सौ इक्यानवे में, उसी में जो है इन्होंने क्या किया था बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में जानकारी दी थी। आगे अगर हम लोग बात करें भैया scientific name of maize and the stem borer, तो भैया मेज स्टेम बॉरर का साइंटिफिक नेम क्या होता है चिल्लो पर्टेलस। टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है भैया, शायद दो हज़ार पंद्रह सोलह में आया था ये क्या, स्टेम बॉरर का साइंटिफिक नेम क्या चिल्लो पर्टेलस। अगर भैया टॉप बॉरर होता शुगर केन का तो क्या होता ट्राइपोराइजा निवेल्ला, टॉप होगा तो ट्राइपोराइजा, स्टेम होगा तो भैया क्या चिल्लो, ठीक है।
टर्माइट को कंट्रोल करने के लिए, टर्माइट मतलब भैया क्या, दीमक, साइंटिफिक नेम ओडेंटोटर्मस ओविसस, इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सिंचाई कर देते हैं। दीमक जो हमारा होता है भैया मिट्टी के अंदर क्या बॉम्बी बनाकर रहता है, दीमक क्या कहता है, बॉम्बी मतलब गड्ढा बनाकर रहता है। अब भैया इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, सिंचाई कर देते हैं। अगर हम लोग सिंचाई कर देंगे तो ऐसे ही हमारा क्या होगा, दीमक कंट्रोल हो जाएगा। इसके बाद अगर हम लोग बात करें भैया the chief excretory organ in the insect, जैसे भैया ह्यूमन में हमारा जो है, ह्यूमन में एक्सक्रीशन का मेन ऑर्गन क्या होता है, किडनी हमारा होता है। किडनी हमारा क्या करता है भैया, मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है, जो किडनी हमारा होता है क्या करता है भैया, ब्लड को प्योर करने का काम करता है, ब्लड प्योरिफिकेशन का काम करता है। देखो इंसान में अगर हम लोग बात करें तो इंसान में भैया एक्सक्रीशन का मुख्य कार्य कौन करता है, किडनी करता है। किडनी क्या करता है भैया, किडनी एक्सक्रीशन मतलब भैया को उत्सर्जन होता है, एक्सक्रीशन का मतलब उत्सर्जन, जैसे अब उत्सर्जन में मतलब जितने भी वेस्ट मटेरियल आपके शरीर में वो बाहर निकले। जैसे एक तो हमारा त्वचा करता है, त्वचा में मुख्यतः क्या करता है भैया, जो हमारा पसीना होता है उसके माध्यम से मिनरल्स को बाहर निकाल देता है। इसके अलावा आप लोग भैया क्या एक्सक्रीशन करते हैं, जो हमारा यूरिया, यूरिया को एक्सक्रीट करते हैं आप लोग, ठीक है। ऐसे अगर इंसेक्ट की बात किया जाए, हम लोग इंटोमोलॉजी पढ़ रहे हैं तो इंसेक्ट की बात करें तो इनमें मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या पाया जाता है, तो भैया मैलपीजियन ट्यूब्यूल्स पाया जाता है। मैलपीजियन ट्यूब्यूल्स किसमें पाया जाता है, इंसेक्ट में। और अगर पूछा जाए भैया इंटोमोलॉजी यानी इंसेक्ट में हमारा एक्सक्रीशन होता किसका है, तो भाई यहाँ पर होता है यूरिक एसिड का। किसका, यूरिक एसिड का। इंसेक्ट हमारा क्या निकालते हैं भैया, क्या हगते हैं भैया, यूरिक एसिड पोटी में ये निकालते हैं, ठीक है। देखो अगर बात किया जाए तीन प्रकार के जीव दुनिया में पाए जाते हैं। एक हमारे भैया क्या अमोनोफिल, अमोनोटेलिक होते हैं, क्या होते हैं, अमीनोटेलिक, अमीनोटेलिक होते हैं, ठीक है। एक होते हैं यूरोटेलिक, क्या होते हैं, यूरोटेलिक। एक होते हैं यूरिकोटेलिक, यूरिकोटेलिक। तो को जिसमें लग जाएगा यूरिको मतलब भैया क्या, यूरिक एसिड, यूरिको जिसमें होगा भैया यूरिकोटेलिक हमारे जो होते हैं यूरिको, ये क्या करते हैं यूरिक एसिड। जहां पर यूरोटेलिक हो मतलब ये भैया क्या यूरिया करेंगे। इसके अलावा अमोनियोटेलिक वाले अमोनिया, कहने का मतलब भैया जो पानी में रहते हैं वो अमोनियोटेलिक होते हैं। इसके अलावा जितने भी स्तनधारी हमारे वो सब क्या यूरिया निकालते हैं तो यूरिया टेलिक हो गए। इसके अलावा भैया हमारे जो मतलब पक्षी हैं, सरीसृप हैं और इंसेक्ट हैं, ये सब क्या निकालते हैं, यूरिक एसिड निकालते हैं, इसलिए क्या हो गए, ये हो गए यूरिकोटेलिक, ठीक है। तो हमारा भैया क्या इनमें अंग कौन सा पाया जाता है, मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स भैया। और इसके अलावा करते क्या एक्सक्रीट ना, यूरिक एसिड करते हैं इंसेक्ट, ठीक है। Juvenile hormone secreted by corpora allata, ठीक है। कार्पोरा एलाटा हमारी एक भैया क्या होता है, ये भैया ग्रंथि होती है, क्या होती है, कार्पोरा एलाटा एक ग्रंथि होती है। ये भैया एक हार्मोन को स्रावित करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं जुवेनाइल, यानी भैया ये क्या जवानी वाला हार्मोन है। ये भैया इंसेक्ट को क्या जवान मतलब जुवेनाइल करने का काम करते हैं, यानी भैया क्या निम्फ से एडल्ट कैसे बनेगा, जब भैया उसमें जुवेनाइल हार्मोन भैया सिक्रीट होगा, ठीक है। तो कहाँ से कौन सी ग्रंथि से सिक्रीट होता है, कार्पोरा एलाटा से सिक्रीट होता है। आगे अगर हम लोग बात करें ट्री बैंडिंग, ट्री बैंडिंग हम लोग भैया किसमें करते हैं, कंट्रोल करने के लिए, मैल मैंगो मिलीबग के लिए। ट्री बैंडिंग हमारा होता क्या है भैया, ये हमारा क्या है एक प्रकार का मैकेनिकल मेथड है भैया, हमारा फेरोमोन ट्रैप वाला काम है पूरा पूरा। भैया क्या करते हैं, ट्री बैंडिंग कर देते हैं, जिससे मे, मे, मैंगो मिलीबग हमारी निपट जाती है, ठीक है। नेट में पूछा गया 2013 में क्वेश्चन।
आगे बात करें main characteristic feature of insect. अगर भैया पूछा जाए इंसेक्ट होने के लिए क्या ज़रूरी है, तो इंसेक्ट को हम लोग बोलते क्या है, हेक्सापोडा बोलते हैं। हेक्सापोडा का मतलब है, हेक्सा मतलब क्या, छः, और पोडा मतलब पैर। कहने का मतलब इसमें छः पैर पाए जाएंगे, यानी तीन जोड़ी पैर पाए जाएंगे। ये भैया क्या इंसेक्ट का मेन करेक्टर है। हालांकि इसके अलावा दो जोड़ी पंख भी इनका करेक्टर होता है, लेकिन भैया कहीं कहीं पर क्या एपटेरिगोटस इंसेक्ट भी पाए जाते हैं जिनके पंख नहीं होते। या जैसे मक्खी में हमारा कुछ क्या होता है, मतलब पंखों का रूपांतरण हो जाता है तो एक ही जोड़ी पंख हमको दिखाई देता है, लेकिन मेजर जो हमारे इंसेक्ट होते हैं उसमें क्या दो जोड़ी पैर और तीन मतलब तीन जोड़ी पैर और दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं। ये हमारा करेक्टर ऐसा है जो कभी चेंज नहीं होता कि अगर तीन जोड़ी पैर ना उसमें पाए जाएँ तो उसको जो है इंसेक्ट कहा ही नहीं जाएगा। जैसे स्पाइडर हमारा, इसमें भैया चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं। अगर पूछा जाए आपसे क्या इंसेक्ट है तो इंसेक्ट नहीं होगा। इसके अलावा स्पाइडर हो गया, एफिड हो गया, हमारे माहू, हिंदी में हम लोग बोलते हैं क्या माहू या चेम्पा, ठीक है, बोलते हैं ना एफिड, ठीक है। तो ये हमारे क्या, ये हमारे जो है किस में आ जाते हैं, ये हमारे पहुंच जाते हैं भैया माहू आहू किस में पहुंच जाते हैं हमारे भैया, उसमें आ, मतलब जो स्पाइडर है और बाकी सारे किस में पहुंच जाते हैं ये भैया अरेक्निडी में पहुंच जाते हैं, ठीक है, किसमें, अरेक्निडा में। तो ये इंसेक्ट नहीं रह जाते क्योंकि इनके क्या आठ पैर पाए जाते हैं, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें, this is the best suitable species in the bee culture. कहने का मतलब है मधुमक्खी पालन में सबसे अच्छी जो हमारा सबसे अच्छा शहद देती है कौन सी मधुमक्खी है, एपिस मेलीफेरा। एपिस मेलीफेरा हमारी क्या बेस्ट होती है। अगर आपसे पूछा जाए कौन सी बेस्ट है भैया मधुमक्खी, तो आप बताएंगे मेलीफेरा। इसके बाद अगर बात करें which is the optimum plant population in BT cotton, भैया दस हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर भैया क्या बीटी कॉटन में हमारे लगाए जाते हैं, यानी प्लांट पॉपुलेशन क्या होती है बीटी कॉटन की भैया दस हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर भैया लगाए जाते हैं बीटी कॉटन में। आगे पूछा जाए अगर भैया इसमें पूछ लिया जाए आपसे कि सबसे बड़ी मक्खी इनमें से कौन सी है, पूछा जाए भैया लार्जेस्ट कौन सी मधुमक्खी होती है, तो भैया एपिस डॉर्साटा हमारी क्या सबसे लंबी होती है। भैया रॉक, इसको क्या बोलते हैं, रॉक हनी भी बोला जाता है, क्या रॉक हनी भी बोला जाता है एपिस डॉर्साटा को। आगे अगर बात किया जाए ब्रोमाडिलियन जो हमारा है क्या होता है, रोडेंटिसाइड एक प्रकार का है, zero point zero zero five percent हमारा क्या रोडेंटिसाइड चूहे मारने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग क्या ब्रोमाडायोलोन। आगे बात करें बैक्टीरिया जो भैया कॉमर्शियल लेवल पर पैदा किया जाता है किसके लिए भैया, जिसे हम लोग बोलते हैं क्या बीटी कॉटन, कॉमर्शियल लेवल पर पैदा किया जाता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, किसके लिए, इंसेक्ट के कंट्रोल के लिए, ठीक है। आगे house fly spread the disease, भैया जो हमारा मधुमक्खी से होने मतलब सॉरी घरेलू मक्खी से होने वाला रोग हमारा है वो क्या हो जाता है भैया, कालरा आपको हो जाता है, हिंदी में आप लोग इसको बोलते हैं हैजा। किससे फैलता है भैया, मक्खी से फैलता है, ठीक है। आगे बात करें अगर the safe insecticide of vegetable, कह रहा वेजिटेबल में भैया कौन सा मैलाथियान हमारा बहुत अच्छा माना जाता है। मोस्ट वाइडली फेरोमैन भैया जो यूज होता है सेक्स फेरोमैन यूज होता है फीमेल के लिए। देखो भैया सेक्स फेरो-, फेरोमैन जिसमें भैया क्या फीमेल हो, मेल को कंट्रोल करने के लिए यूज़ करते हैं। कहने का मतलब भैया एक हमारा क्या, ये हमारा फेरोमैन ट्रैप होगा। ट्रैप मतलब भैया क्या जाल होता है, फेरोमैन मतलब भैया बदबू वाला, ठीक है। कहने का मतलब एक हमने क्या लिया, मशीन पकड़ी, इसमें भैया ऐसा केमिकल डाला है जो क्या करता है, फीमेल की सुगंध देता है। क्या देता है, फीमेल की सुगंध। अब बेचारे मेल मर्द बेचारे पहुंच जाते हैं कहाँ, अब समझ के कि हाँ भैया क्या फीमेल है। अब पहुंच जाते हैं भैया इसी ट्रैप में जाकर बेचारे सबके सब फंसते चले जाते हैं। भैया आदमी हर जगह यही हाल है, ठीक है, चाहे वो इंसेक्ट हो चाहे अपना भैया असली में आदमी हो, ठीक है। तो क्या होता है, फेरोमोन ट्रैप में लड़की के जाल में फंस गए जाके, ठीक है। ऐसा कौन सा सबसे ज़्यादा यूज होता है, सेक्स फेरोमोन यूज होता है। कौन सा भैया, फीमेल वाला यूज करते हैं मेल को फंसाने के लिए। आगे बात करें भैया मेजर पेस्ट ऑफ कुकरबिट्सिन, तो भैया कुकरबिट्स में सबसे ज़्यादा हमारा क्या लगता है, पंपकिन बीटल लगता है भैया, ठीक है। आगे अगर बात करें डायमंड बैक माथ, ठीक है, डीबीएम जो हमारा है डायमंड बैक माथ, ये हमारा क्या टुटेला जाइलोस्टेला इसका साइंटिफिक नेम होता है, किसमें लगता है, क्रूसीफर्स में लगता है। ज़्यादातर जितने हमारे क्रूसीफेरी वाले प्लांट है उसमें सब में क्या लगता है, डायमंड बैक माथ लग जाता है, यानी टुटेला जाइलोस्टेला लग जाता है। आगे बात करें बाल गार्ड, बाल गार्ड भैया क्या है, एक वैरायटी है किसकी, कॉटन की वैरायटी है। और कौन सी वैरायटी कॉटन की भैया, बीटी कॉटन की वैरायटी है। बीटी कॉटन मतलब बैसिलस थ्यूरोजेनेसिस जिसमें यूज हुआ हो। कौन सा जीन बाल गार्ड भैया, दो वैरायटी निकली थी, Bollgard first, Bollgard second. Bollgard first में कौन सा जीन लगाया था, क्राई वन ए सी लगाया था। क्या लगाया था, क्राई वन ए सी जीन। और दूसरे वाले में भैया क्या लगाया था, क्राई टू ए बी लगाया था, ठीक है, cry two A B Bollgard two में, ठीक है। ये हमारा जो है क्या, ये भैया हमारा क्या था, वैरायटी थी किसकी, बालगार्ड, किसकी, ट्रांसजेनिक कॉटन की। आगे the most suitable fumigant, fumigant भैया क्या होते हैं, देखो जो भैया क्या धूमक का काम करें, धूमक मतलब भैया धुआं फैला कर क्या, धुंध फैला कर भैया निपटा दें किसी कीड़े को, ठीक है, जो क्वारंटाइन पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। कौन सा भैया, मिथाइल ब्रोमाइड हमारा क्वारंटाइन पर्पस के लिए यूज़ किया जाने वाला क्या फ्यूमिगेंट है। मिथाइल ब्रोमाइड कहाँ यूज होता है, क्वारंटाइन पर्पस में यूज होता है, कहाँ के लिए, फ्यूमिगेंट के लिए। आगे the most the most efficient moulting hormone, देखो भैया मोल्टिंग का मतलब क्या होता है भैया, यहाँ पर इसको हम लोग दूसरा नाम भी देते हैं क्या, एकडाइसिस। क्या नाम देते हैं, एकडाइसिस, क्योंकि इसमें जो हार्मोन काम करता है वो कौन करता है, एकडाइसोन। कहने का मतलब भैया क्या, ऊपरी परत का जो है निकल जाना, और इस, इसी के द्वारा क्या होता है भैया, एग से हमारा क्या बनता है, इसी मोल्टिंग मोल्टिंग कर कर ही एग से हमारा लार्वी बनती है, लार्वी से हमारी प्यूपी और प्यूपी से हमारा एडल्ट बनता है। किस प्रकार से, मोल्टिंग के द्वारा। अब मोल्टिंग हार्मोन भैया कौन सा होता है, एकडाइसोन होता है, ठीक है। जुवेनाइल हार्मोन कौन सा होता है भैया, बताए थे कहाँ से निकलता है भैया, कार्पोरा एलाटा से निकलता है। और भैया ये हमारा कहाँ से निकलता है, एकडाइसोन से, ठीक है। द मेजर एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट आपको बताए थे क्या भैया होता है, यूरिक एसिड इंसेक्ट में होता है, ठीक है। यहीं पर अगर इंसेक्ट की जगह हमारा क्या भैया फिश लिखा होता है, नहीं जितने भी पानी में रहने वाले तो क्या होता, अमोनिया होता, ठीक है। इसके अलावा अगर यहाँ पर आदमी लिखा होता है, इंसान, जानवर, यानी गाय भैंस बकरी कुछ कुत्ता कुछ लिखा होता तो वो क्या करते, तो यूरिया करते। और यूरिक एसिड किस में होता है भैया, इंसेक्ट में होता है। इंसेक्ट के अलावा किस में होता है भैया, हमारा सांप में होता है, यानी सरीसृप जितने भी होते हैं। इसके अलावा जितने भी हमारे क्या पक्षी होते सब में क्या यूरिक एसिड होता है, यूरिकोटेलिक है सारे।
नोसेमा एक प्रकार का रोग है भैया, किसमें लगता है? हनी बी में लगता है। कॉज्ड बाय प्रोटोजोआ द्वारा लगता है। प्रोटोजोआ का नाम क्या है? नोसेमा एफिस। कहने का मतलब भैया नोसेमा रोग लगता है किसके कारण? प्रोटोजोआ के कारण। कौन सा प्रोटोजोआ? नोसेमा ही, उसका नाम भी है नोसेमा एफिस। तो ये तो पूछा नहीं जाएगा। पूछा पहली बात इसमें क्या जा सकता है? नोसेमा डिजीज लगता किसके कारण है? प्रोटोजोआ के कारण। और दूसरी बात लगता किसमें? हनी बी में। तो ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। नोसेमा डिजीज लगता किसमें है? हनी बी में, और प्रोटोजोआ के कारण लगता है। नोसेमा एफिस इसका नाम है प्रोटोजोआ का। आगे पूछा जाए सिल्वर सूट भैया, silver soot and the onion leaf, ये भैया रोग लगता है गालमेज। किसके द्वारा लगता है? गालमेज द्वारा लगता है भैया। ओरसीलिया ओराइजी हमारा क्या गालमेज है। आगे अगर हम लोग बात करें भैया बड निक्रोसिस भैया इस in watermelon and muskmelon is transmitted by aphid. कहने का मतलब भैया बड निक्रोसिस नाम का रोग जो होता है किसमें लगे? तरबूज में लगे या खरबूजे में लगे, वो लगता है किसके कारण भैया? एफिड इसको ट्रांसमिटेड करता है। एफिड का काम भैया क्या? ट्रांसमिटेड करना इसको होता है। आगे बात किया जाए insect can survive at the higher temperature and humidity. कहने का मतलब भैया चाहे जितना टेम्परेचर बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर, बहुत लो ह्यूमिडिटी पर, बहुत लो ह्यूमिडिटी पर, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर, कहने का मतलब बहुत ज़्यादा एडवर्स कंडीशन में हमारा कौन सा भैया इंसेक्ट सर्वाइव कर लेता है? खपरा बीटल। स्टोरेज में भैया ये अटैक करता है, ट्राइकोडर्मा ग्रेनेरियम इसका साइंटिफिक नेम होता है भैया। बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है किसमें? स्टोरेज वाले में। Protein hydrolysate is used as an attractant for control of, भैया फ्रूट फ्राई को कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? प्रोटीन हाइड्रोलिसेट यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? प्रोटीन हाइड्रोलाइसेट। ठीक है, आगे अगर हम लोग बात करें भैया तो आगे हमारा क्या Aphelinus mali was been a successful parasitoid किसमें भैया लगता है? देखो नाम ही से पता चल जाएगा। एफिलिनस माल किसमें लगेगा भैया? एपिस ऊल एफिड में, तो इसका नाम क्या है? एफिलस माली इसका साइंटिफिक नेम होता है, एप्पल उली एफिस का। ठीक है, तो एफिलिनस माल उसमें लग जाता है भैया क्या? पैरासिटॉइड। अब पैरासिटॉइड क्या होता है भैया? जो दूसरे के क्या करे, अंडों को खा लेता हो। कहने का मतलब दूसरे इंसेक्ट के अंडों को खा ले, वही हमारा क्या पैरासिटॉइड कहलाता है। तो भैया एफिलिनस माल भैया क्या एप्पल उली एफिस के पीछे लग जाता है, उसके अंडों को निपटा देता है। रोडेलिया कार्डिनलिस, रोडेलिया कार्डिनलिस भैया किसमें पैर प्रीडिएटर का काम करता है? कॉटनी क्यूजन स्केल। ठीक है, कहने का मतलब रोडेलिया कार्डिनलिस हमारा क्या भैया दूसरे कीट को खाने के लिए क्या है? परभक्षी है, दूसरे का भक्षण करता है, दूसरे कीट को खा लेता है। और किसको खाता है? ये कॉटन क्यूजन स्केल को खा लेता है। ठीक है, ये हमारा एक कीड़ा है, इसको कंट्रोल करने के लिए हम किसका यूज कर देते हैं? रोडेलिया कार्डिनलिस को। ये भैया क्या करता है? इसी कीड़ों को निपटा देता, खा देता है। आगे बात करें the infestation of the insect start with the field, भैया कब स्टार्ट होता है? एंगुटियस ग्रेन मॉथ। ठीक है, जिसका इन्फेस्टेशन है नहीं भैया क्या इन्फेस्टेशन स्टार्ट हो जाए कहाँ से भैया? फील्ड से स्टार्ट हो जाए हमारा इंगोटियस ग्रेन मॉथ हमारा ऐसा है। आगे बात करा जाए if a pest is confined to particular area and occurs regularly in Its infestation is termed as endemic. कहने का मतलब भैया देखो, पर्टिकुलर एरिया में हमारा कोई रोग फैल जाए उसे हम लोग बोलते हैं एंडेमिक। जैसे भैया मान लो क्या हो, एक रोग हमारा फैले तो भैया क्या हो, यहाँ पर एक पर्टिकुलर एरिया है, इसी एरिया में हर साल भैया रोग फैल जा रहा है, उसे हम लोग बोलते हैं क्या एंडेमिक रोग, ठीक है, उसी क्षेत्र में वो होगा। The toxin produce by Bacillus thuringiensis हमारा क्या, जो हमारा बीटी कॉटन के द्वारा यानी बीटी यानी बेसिलस थुरिंजिएंसिस द्वारा जो जहर पैदा होता है वो जहर कहाँ पर अटैक करता है पूछ रहा है। तो भैया ये क्या करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम भैया क्या पेट खराब कर देता है, कीड़े का क्या कर देता है, पेट खराब कर देता है, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब कर देता है। आगे अगर बात किया जाए headquarter of directorate of plant protection and quarantine storage कहाँ पर भैया है, ये भैया हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, directorate of plant protection and quarantine भैया हमारा ये कहाँ पर है, ये हमारा है फरीदाबाद हरियाणा में। कब बना था ये, 1946 में भैया ये बना था, फरीदाबाद हरियाणा में इसका है। आगे अगर हम लोग बात करें भैया एप्रिकैनिया मेलानोल्यूका, एप्रिकैनिया मेलानोल्यूका हमारा क्या लेपिडोप्टेरान पैरासिटॉइड है, जो भैया किसमें शुगर केन पायरिल्ला पे लगता है। देखो भैया शुगर केन पायरिल्ला गन्ने का हमारा सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाला कीड़ा क्या है, पायरिल्ला। पायरिल्ला परपुसिल्ला इसको साइंटिफिक नेम है। तो पायरिल्ला जो हमारा होता है इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग एक यूज़ करते हैं पैरासिटॉइड, इसके अंडों को जो कोई खा ले, ठीक है, अंडों को खाने के लिए लेके किसको आते हैं, एप्रिकैनिया मेलानोल्यूका को लेके आते हैं, वो इसके अंडों को निपटा देता है, जिससे हमारा क्या शुगर केन पायरिल्ला की जनसंख्या ज़्यादा नहीं बढ़ पाती है, ठीक है। तो शुगर केन पायरिल्ला पर कौन सा पैरासिटॉइड यूज करते हैं, एप्रिकैनिया मेलानोल्यूका, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें enforcement of law for the control of insect pest in India, भैया तो एक एक्ट बनाया गया था destructive insect pest and pest act, कब बना था ये, 1914 में। कहने का मतलब भैया दीपा एक्ट, दीपा कब बना, 1914 में, जबकि 1912 में हमारा क्या बना था, क्वारंटाइन एक्ट बना था, ठीक है। तीन चीज़ें आपको पता हो गई। एक तो भैया आपको डीपीपी मतलब ये प्लांट प्रोटेक्शन क्वारंटाइन स्टोरेज का है कहाँ पर हेडक्वार्टर, तो फरीदाबाद न्यू हरियाणा में है। इसके अलावा दूसरा आपको पता चल गया डीपा एक्ट, सारे याद रखना है, सारे इंपॉर्टेंट। कब बना था, 1914 में। इसके बाद पता चला आपको क्वारंटाइन एक्ट कब बना था, 1912 में, ठीक है। ये सारे आपको याद रखने हैं। आगे अगर हम लोग बात करें rice stem borer, scientific name भैया स्क्राइपोफेगा इंसर्टुलस, कैसा है, एब्सोल्यूट है या मोनोफै-, मोनोफेगस है। कहने का मतलब भैया ये मोनोफेगस का मतलब क्या है भैया, राइस स्टेम बॉरर बहुत सच्चा प्यार करता है चावल को। राइस स्टेम बॉरर क्या करता है, चावल को सच्चा प्यार करता है। चावल मिलेगा तो खाएगा, नहीं तो भैया वो मर जाएगा भूखा, लेकिन कुछ और खाएगा नहीं। तो राइस स्टेम बॉरर हमारा क्या मोनोफेगस हो गया, इसी चीज़ को खाएगा, इसके अलावा और कुछ नहीं खाएगा, ठीक है। आगे बात किया जाए vector of rice tungro, rice tungro भैया टुंगरू वायरस हमारा जो है, टुंगरू किससे फैलता है, वायरस से फैलता है, ठीक है। इसको ट्रांसमिट करने का काम कौन करता है, ग्रीन लीफ हॉपर करता है। कौन, green leaf hopper. Scientific name भैया क्या, निफोटेटिक्स वेरिसेंस होता है। ग्रीन लीफ हॉपर का निफोटेटिक्स वेरिसेंस हमारा क्या करता है, टुंगरू को फैलाता है। तो याद रखना टुंगरू कौन फैलाता है, ग्रीन लीफ हॉपर, कंफ्यूज नहीं होना है। ग्रीन लीफ हॉपर हमारा क्या फैलाता है, टुंगरू फैलाता है। जबकि ग्रासी स्टंट भैया कौन फैलाता है, ब्राउन प्लांट हॉपर। तीन हमारे ये भैया हैं, तीनों बहुत कंफ्यूज करते हैं। तो भैया एक बार टाइम दे के आपको इनको याद कर लेना है। क्या याद करना है भैया, इधर लिखो भैया टुंगरू, इधर लिख लो भैया क्या, ग्रीन लीफ हॉपर, ठीक है। इधर लिख लो ग्रासी सूट, ग्रासी सूट कौन फैलाता है, ब्राउन प्लांट हॉपर। इसके बाद भैया दूसरा याद कर लो क्या हमारा भैया चैफी ग्रेन हमारा कौन फैलाता है, chaffy grain with the black spot कौन फैलाता है, गंधी बग। ये भैया तीन आपको याद करने हैं, टुंगरू ग्रीन लीफ हॉपर भैया, grassy shoot brown plant hopper, और भैया चैफी ग्रेन हमारा कौन, गंधी बग फैलाता है। गंधी बग यानी लेप्टोकोर्सिया वेरिकार्निस या लेप्टोकोर्सिया इक्यूटा, इसके दो साइंटिफिक नेम होते हैं। इन द राइस गंधी bug was cause damage on the stage of milky stage. भैया जब क्या होता है, दूध हमारा बनना शुरू होता है, यानी दाने की जगह पर जब दूध बनना शुरू होता है, दूधिया वाला दाना मतलब पहले दूधिया होता है उसके बाद हार्ड होता है ना, तो मिल्की स्टेज जब आती तभी भैया क्या करता है, गंधी बग हमारा क्या उसके दूध को ही चूस जाता है, ठीक है, दूध को क्या करता है, चूस जाता है, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें सीरियस पेस्ट ऑफ व्हीट, गेहूं में भैया सबसे ज़्यादा नुकसान कौन पहुंचाता है, टर्माइट हमारा, दीमक हमारा गेहूं बड़ा भैया लगता है। व्हीट स्टेम बॉरर भैया क्या रात में अटैक करता है, ये सिसेमिया इंटरफेरेंस कब अटैक करता है, रात में। स्टेम बॉरर कब, रात में अटैक करता है। इसके अलावा specific pest of wheat nurseries क्या होता है, गुजिया वेवेल हमारा इसमें भैया लगता है क्या, जो हमारा स्पेसिफिक पेस्ट है व्हीट का। आगे बात करें कंट्रोल ऑफ टुंडू डिजीज। अब टुंडू और टुंगरू में अंतर है भैया, समझना पहले। आपको बताए थे, एक बताए थे टुंगरू, ठीक है, एक बताए हैं टुंडू, दोनों अलग अलग हैं। पहली बात तो टुंगरू लगता है राइस में और टुंडू लगता है किसमें, गेहूं में, ठीक है। दूसरी बात टुंगरू लगता है वायरस से, और टुंडू हमारा जो डिजीज होता है बड़ा गजब का डिजीज है भैया, दो चीज़ों से मिल के लगता है। एक तो हमारा भैया लगता है इसमें क्या, क्लेवीबैक्टर ट्रिट्साई, क्या लगता है, क्लेवीबैक्टर ट्रिट्साई, ये हमारा क्या है, बैक्टीरिया है। टुंडू बता रहे हैं भैया, क्लेवीबैक्टर ट्रिट्साई। दूसरा इसमें भैया लग जाता है क्या, एंगुइना ट्रिट्साई, ये हमारा क्या निमेटोड है, इंगुइनिया ट्रिट्साई। कहने का मतलब भैया एक बैक्टीरिया और एक निमेटोड दो भाई आपस में मिलकर एक रोग फैलाते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं क्या, टुंडू। और टुंडू लगता है किसमें भैया, गेहूं में लगता है। इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं भैया, हॉट वाटर ट्रीटमेंट, गर्म पानी का ट्रीटमेंट यूज करते हैं। 50 डिग्री सेल्सियस इसको 2 घंटे तक गेहूं को इसमें भिगो के रखेंगे, ठीक है। आगे बात किया जाए हॉपर बर्न सिम्टम जो है राइस में ब्राउन प्लांट हॉपर के कारण दिखते हैं। वेक्टर ऑफ भैया cotton leaf curl virus, white fly Bemisia tabaci, यानी भैया जो हमारा लीफ कर्ल वायरस भैया किसमें लगता है, कॉटन में लगता है। पहली बात तो ये जानो, लीफ कर्ल वायरस किसका है, कॉटन का है। किसके कारण फैलता है भैया, सफ़ेद मक्खी के द्वारा, बेमेसिया टेबेकी के कारण। Flaring of squares in the cotton, जो भैया जो हमारे स्क्वायर्स होते हैं कॉटन के, वो क्या होते हैं, फ्लेयरिंग उनकी किसके कारण हो जाती है, स्पॉटेड बालवाम के कारण, यानी रियास विटेल्ला के कारण हो जाती है। रेस्टिंग ऑफ कॉटन फ्लावर भैया रुक किससे जाती है, ग्रोथ किससे फ्लावर्स की रुक जाती है, पिंक बालवर्म यानी पेक्टिनोफोरा गॉसिपिएल्ला। हमारा पिंक बालवर्म भैया क्या लगने वाला किसका रोग है, यही कई बार पूछा गया भैया, किसमें लगता है, पिंक बालवर्म भैया लगता है किसमें है, कॉटन में लगता है, पेक्टिनोफोरा गॉसिपिएल्ला। आगे बात किया जाए भैया double seed formation in cotton balls is the pink bollworm के कारण ही क्या होता है, डबल सीड फॉर्मेशन हो जाता है, किसके कारण, भैया जो हमारा पिंक बालवर्म है। याद रखना गुलाबी कीट पिंक बालवर्म किसमें लगता है भैया? सफ़ेद सोना में लगता है। गुलाबी है लेकिन लगता है किसमें? सफ़ेद सोना। सफ़ेद सोना बोले तो कॉटन में लगता है। आगे बात किया जाए भैया लार्ज सर्कुलर बोर होल्स, बड़े बड़े गहरे भैया होल्स कौन करता है भैया? अमेरिकन बालवर्म कर देता है। किसमें? हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा भैया किसमें करता है ये? राइस वगैरह में। सेफेस्ट इंसेक्टिसाइड हनी बी के लिए इंडोसल्फान है। सब्जी में हम लोग मैलाथियान यूज करते हैं, हनी बी को बचाने के लिए हम लोग इंडोसल्फान यूज करते हैं, हालांकि दोनों अभी बैन है इंडिया में। आगे अगर हम लोग बात करें pest population should be kept below economic threshold level, ETL से नीचे भैया हमको क्या करना होता है? कंट्रोल करने लेना होता है। देखो जिसको गहराई में इंटमोलॉजी पढ़नी है उसके लिए भैया हम जो है एक क्लास ले चुके हैं इंटो की, वो आसानी से पढ़ सकता है। यहाँ पर हम फैक्ट्स बताएंगे, थोड़ा थोड़ा सा डिटेल बताएंगे जिससे आपको आसानी से याद रहे चीज़ें। तो अगर बात किया जाए इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल की तो भैया क्या होता है, देखो भैया कोई कीड़ा है, मान लो भैया ये हमारा जो है यहाँ पर ईटीएल है, ठीक है, ये हमारा क्या है ईआईएल है, ठीक है। यहाँ पर मान लो दस कीड़े हैं, हर कीड़े का अलग अलग ईटीएल होता है। भैया जितने कीड़े क्या है भैया ये बहुत ज़्यादा नुकसान अब पहुंचाने लगे, नहीं इसके बाद हमारा क्या इकोनॉमिक डैमेज स्टार्ट हो गया। यहाँ से अब हमको क्या करना है, कंट्रोल स्टार्ट कर देना है ईटीएल से। ईटीएल के से हमको कंट्रोल, ईटीएल से पहले हमको दवा छिड़कनी नहीं है, ईटीएल के बाद हमको दवा यूज करनी है, और भैया ईआईएल तक हमको पहुंचने नहीं देना है। ईआईएल तक हम पहुंच गए तो इसके बाद हमारे पास कंट्रोल हम नहीं कर सकते क्योंकि फसल बहुत ज़्यादा नष्ट हो जाएगी। यहाँ पर हम लोग सीधे क्या केमिकल का यूज़ करेंगे। तो भैया जो हमारे मेजर्स हैं यानी कंट्रोल मेजर्स हैं वो कब अप्लाई करने चाहिए हमको, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर ही यूज करने चाहिए। यानी हमको पेस्ट पॉपुलेशन को किससे कम रखना है, ईटीएल से कम रखना है। ईटीएल से ऊपर जाएगा तब दिक्कत होगी, ठीक है, और ईटीएल से ऊपर जाएगा तब हम दवा यूज करेंगे और ईआईएल तक यूज करेंगे। ईआईएल के बाद भैया कोई कंट्रोल हमारा काम नहीं करता, उसके बाद हम सिर्फ केमिकल का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें the appropriate time of insecticide application of control, भैया तो ईटीएल पर हम लोग क्या इंसेक्टिसाइड का भी यूज करते हैं। कंट्रोल मेजर किस पे, ईटीएल पे लगाने हैं। ईटीएल से पहले हमारा नुकसान बहुत ज़्यादा नहीं होता, उससे नीचे हमको कीड़े रखने हैं, जैसे उससे ऊपर बढ़ेगा। देखो एक हम लोग बना दिए क्या है, हमारा ईटीएल एक बाउंड्री है, ठीक है। कीड़े भैया कीड़ों की संख्या देखो हर इंसेक्ट के लिए अलग अलग ईटीएल है, ऐसा नहीं कि ईटीएल भैया बता दें आपको कि यहाँ दस इंसेक्ट होंगे तब ईटीएल है। देखो सीधी सीधी बात है, हर इंसेक्ट का अपना अपना ईटीएल है। कोई कीड़ा दो ही कीड़े जब आ, आ, आते हैं तभी नुकसानदायक हो जाता है, यानी दो कीड़े पर प्लांट हो गए, और कुछ कीड़े जो है जब पाँच कीड़े पर प्लांट हो गए, कुछ भैया एक कीड़ा अगर पर प्लांट, कुछ कीड़े होते हैं जो सौ प्लांट में अगर दो कीड़े मिल जा रहे तभी नुकसानदायक हैं। कहने का मतलब भैया क्या, सबका ईटीएल अलग अलग होता है, थ्रेशोल्ड लेवल सबका अलग अलग होता है। लेकिन भैया जब इस लेवल के ऊपर भैया इंसेक्ट पहुंचना शुरू हो जाए, इससे नीचे हमको रखना है इंसेक्ट को, इससे ऊपर जैसे इंसेक्ट बढ़ा हम क्या करेंगे भैया, उसके बाद अपना जो है कंट्रोल यूज करने लगेंगे, दवाई ववाई छिड़कने लगेंगे, क्योंकि हमको इसके ऊपर नहीं जाने देना, हमको क्या करना है, इसके नीचे रखना है, ठीक है। इंजरी लेवल के बाद तो हमारी फसल यानी मान लो सत्यानाश हो गई, ठीक है।
आगे the pest which attacked all part of plant, भैया पूरे प्लांट पर अटैक करता हमारा टर्माइट है। व्हाइट ग्रब हमारा अंडे कहाँ देता है? सैंडी सॉइल में देता है, सैंडी लोम सॉइल में देता है। यानी व्हाइट ग्रब होलोट्राइका कंसनगोनिया कहाँ अंडे देता है भैया? जो हमारी क्या बालू वाली मिट्टी होती है वहीं पर अंडे देता है। पेस्ट which has the क्या status and inter international pest, कौन से पेस्ट को हम लोग क्या अंतर्राष्ट्रीय पेस्ट का दर्जा दे दिया भैया? तो हमारा जो डिजर्ट लोकस्ट है साइचिस्टोसेरिया ग्रेगेरिया, अभी आप लोग सुने होंगे कुछ दिन पहले ही हमारा क्या लोकस्ट भैया, हमारी क्या लोकस्ट की भैया बहुत भयंकर एंट्री हुई थी इंडिया में। टिड्डी भैया आपके न्यूज़ चैनल इतने महान हैं, टिड्डी को पाकिस्तान का हमला घोषित करवा दिए थे, तब तो याद ही रखना आपको क्या टिड्डी हमारे यानी डिजर्ट लोकस्ट हमारा क्या इंटरनेशनल पेस्ट है, क्योंकि ये क्या करता है एक देश से दूसरे देश, यानी भैया ये कहाँ से जो हमारे मिडिल ईस्ट वाले देश हैं, मिडिल ईस्ट वाले देश यानी जो हमारे सऊदी अरब यानी रेगिस्तान वाले देश हैं, उन रेगिस्तान वाले देशों से होते हुए भैया पाकिस्तान होते हुए भारत तक ये एंटर करता है जब ग्रीष्म ऋतु आती है तब, ठीक है। तो डिजर्ट लोकस्ट हमारा क्या भैया इंटरनेशनल पेस्ट है, साइचिस्टोसेरिया ग्रेगेरिया, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। भारत में कई बार सात आठ बार इसके कारण अकाल पड़ चुका है, ठीक है। Recently method of control bollworm भैया क्या बीटी कॉटन को यूज कर दो, बालवर्म को कंट्रोल करना है तो। Number of egg per second lay by termite, भैया एक सेकंड में एक अंडा की स्पीड से देता है भैया, बहुत अंडे देता है टर्माइट हमारा, ठीक है। The insect are poikilothermic, they have no precise mechanism of regulating the body temperature. देखो भैया वे सारे जो इंसेक्ट होते हैं जो क्या करें बॉडी टेम्परेचर को अपने मेंटेन नहीं कर पाते हैं, उन्हें हम लोग बोलते हैं पोइकिलोथर्मिक। पोइकिलोथर्मिक का मतलब भैया क्या है, जब भैया कोल्ड ब्लडेड ये कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, कोल्ड ब्लडेड, ठीक है। जब भैया ये क्या करते हैं अपने ब्लड को भैया क्या मैनेज नहीं कर पाते, कंट्रोल रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। The total heat required for the completion of physiological process in the life history is the considered the thermal constant. वह जितना भैया टेम्परेचर चाहिए होता है किसी को, उसको हम लोग थर्मल कांस्टेंट बोलते हैं कि इतने से इतने बीच में भैया टेम्परेचर होगा तभी क्या होगा, कोई इंसेक्ट क्या करेगा अपना जो है फिजिको फिजियोलॉजिकल प्रोसेस कंप्लीट कर पाएगा कोई भी स्पीसीज इंसेक्ट की, ठीक है। कोई भी स्पीसीज इंसेक्ट की बात नहीं कर रहे हैं, प्लांट की भी बात हो अगर, तो सबका क्या है एक भैया हाईएस्ट टेम्परेचर एक लोएस्ट टेम्परेचर होता है, इस, इसको बोला क्या जाता है, थर्मल कांस्टेंट बोला जाता है, ठीक है। और पिलो मतलब पोइकिलोथर्मिक क्या बोले हैं आपको कि बॉडी टेम्परेचर को अपने रेगुलेट ना कर पाते हैं। जैसे हम लोग क्या करते हैं अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन कुछ लोग क्या हैं रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। तो भैया उनमें क्या होता है, दो चीज़ें होती है। एक हमारा देखो क्या होता है, वो भैया मूव कर जाते हैं, क्या करते हैं, माइग्रेट कर जाते हैं, क्या कर जाते हैं, माइग्रेट, मतलब वो अब जगह छोड़ देंगे दूसरी जगह चले जाएंगे, माइग्रेट कर जाएंगे। माइग्रेट करने का मतलब भैया क्या करेंगे, एक जगह दूसरी जगह चले जाएंगे, माइग्रेट कर जाएंगे। अब देख क्यों वो माइग्रेट करते हैं भैया, एक हमारे करते हैं भैया लो टेम्परेचर में। लो टेम्परेचर जब भैया का टेम्परेचर कम हो जाए तो वो कहाँ चले जाते हैं, भाग जाते हैं। इसके अलावा कुछ हमारे होते हैं क्या भैया जो हाई टेम्परेचर में मूव कर जाते हैं, यानी सो जाते जाके, छुप जाते जाके, ठीक है। लो टेम्परेचर में जो मूव करें तो लो टेम्परेचर में भैया किसकी जरूरत होती है, हीटर की। तो भैया लो टेम्परेचर जब हो जाएगा तो हीटर मतलब क्या, हाइबरनेट हो जाएंगे। हाइबरनेशन किससे संबंधित है? देखो अगर पूछा जाए हाइबरनेशन, हाइबरनेशन किससे संबंधित है भैया? लो टेम्परेचर से। हीटर से याद रखो, हीटर हमारा क्या लो टेम्परेचर में हम लोग चलाते हैं। इसके बाद अगर पूछा जाए भैया हमारा क्या एसी मतलब एस्टिवेशन, एस्टिवेशन मतलब एसी हम लोग कब चलाते हैं भैया? जब हमारा हाई टेम्परेचर होता है, यानी हाई टेम्परेचर में जो इंसेक्ट छुप जाते हैं जाके वो क्या एस्टिवेशन करते हैं। लो टेम्परेचर में जो इंसेक्ट छुप जाते हैं वो हमारे क्या हाइबरनेशन करते हैं। इतना आपको याद रखना है। हाई टेम्परेचर में हीटर मतलब हाइबरनेशन, सॉरी हाई टेम्परेचर में एसी, जब बाहर गर्मी होगी तो हम लोग क्या चलाएंगे? एसी चलाएंगे। एसी चलाएंगे मतलब एस्टिवेशन। और जब बाहर क्या होगा? लो टेम्परेचर होगा, लो टेम्परेचर होगा तो हम लोग क्या चलाते हैं? लो टेम्परेचर में हम लोग क्या चलाते हैं भैया? लो टेम्परेचर में हम लोग चलाते हैं हाई हीटर मतलब हाइबरनेशन करेंगे, ठीक है। तो हाइबरनेशन एस्टिवेशन दो प्रकार के इसमें काजल हैं, आपको याद रखना है। Control of weed of by biological agent भैया पैरा बायोलॉजिकल कंट्रोल कहा जाता है। अगर वीड को किसी कंट्रोल करना है, किसी खरपतवार को कंट्रोल करना है और किसी इंसेक्ट को हमको इस पर छोड़ दिया, हमने वीड को कंट्रोल कर लिया, तो इसे इंसेक्ट कंट्रोल को क्या बोला जाता है? पैरा बायोलॉजिकल कंट्रोल बोला जाता है। International institute of biological control कहाँ है भैया? वेस्ट इंडीज़ में है। 1927 में हमारा ये बना था, कहाँ पर? वेस्ट इंडीज़ में। अब भैया वेस्ट इंडीज़ कहाँ पर है? देखो भैया ये भैया महाद्वीप हमारे कुछ है, यहाँ मान लो ये हमारा क्या, ये हमारा नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका हमारा है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें भैया यहाँ पर अफ्रीका है, यहाँ पर इंडिया है, अब यहाँ यूरोप है। यूरोप वाले खोजने निकले थे भारत को, ठीक है, भारत को खोजने निकले, लेकिन भैया यहाँ पहुँच गए, यहाँ पहुँचे, यहाँ पर एक इनको एक द्वीप मिला, इन्होंने कहा यही भारत है। उसके बाद जब ये भारत को दोबारा खोज पाए तब इनको पता चला ये तो यार भारत यहाँ था, तो इनको इन्होंने इसका नाम रख दिया क्या, वेस्ट इंडिया। तो भैया वेस्ट में अपने हैं तो इसीलिए वेस्ट इंडीज़ नाम पड़ गया, ठीक है। ये तो भैया हिस्ट्री की बात हो गई। चलो वेस्ट इंडीज़ में हमारा क्या है भैया, international institute of biological control है, 1927 में बना था। International organisation of biological control कहाँ बना है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। देखो अगर पूछे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट तब आपको बताना भैया वेस्ट इंडीज़, ठीक है। अगर आपसे पूछे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन तब भैया क्या बताएंगे, ज्यूरिख कहाँ, स्विट्जरलैंड में भैया हमारा क्या ऑर्गेनाइजेशन है। दोनों हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना आप लोग। International institute of biological control कहाँ, West Indies. International organisation of biological control Zurich Switzerland. आगे हम लोग बात करें अगर भैया तो क्रिप्टोबायोसिस क्या होता है? Cryptobiosis a phenomenon which the insect become the quiescent due to the adverse climate. भैया आपको बताए थे यही हमारा क्रिप्टोबायोसिस हमारा होता है। एडवर्स क्लाइमेट जैसे ही आई वैसे वो दिखाई देना बंद हो जाएंगे। आपको दो बताए थे कौन कौन से, एस्टिवेशन और हाइबरनेशन, ठीक है। क्या होते हैं? क्रिप्टोबायोसिस होते हैं, ठीक है। यहाँ पर विजिबल साइन हमको देखने को नहीं मिलेंगे। आगे बात करें limnetic zone, the open water zone the depth effective on the light penetration. देखो भैया जो हमारा पानी होता है, पानी समुंदर होता है, समुंदर का भैया जो हमारा बांट देते हैं हम लोग किसमें, लिमिनेटिक, लिनेटिक और इसके अलावा क्या हमारा एबिशियल जोन। तो भैया जो देखो एकदम स्थल से लगा हुआ भाग होता है, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, लिमिनेटिक फेज। और भैया उसके बाद ओपन वाटर जोन हमारा जो होता है ये हमारा कहलाता है लिनेटिक जोन। इसके बाद हमारा जो एकदम गहराई वाला भाग होता है हमारा एबिशियल, यानी ओपन जो एकदम गहराई में चला जाए एबिशियल। तो लिनेटिक हमारा जोन क्या है भैया, लाइट पेनिट्रेशन जहाँ तक होती है वो हमारा क्या लिनेटिक जोन कहलाता है, ठीक है। आगे बात करें वैक्स मॉथ भैया क्वेश्चन पूछा गया था, याद रखना। वैक्स मॉथ हमारा क्या है, गैलेरेला मेनोलिल्ला किसमें लगता है? वैक्स मॉथ का मतलब भैया क्या, देखो हनी बी जो हमारी होती है, हनी बी, इस हनी बी में भैया जो हमारा छत्ता होता है किससे बना होता है, मोम से बना होता है, ठीक है, वैक्स से बना होता है। इसी वैक्स को खाने का काम करता है गैलेरेला मेनोनिल्ला। कहने का मतलब भैया ये क्या है, हनी बी को नुकसान पहुंचाने वाला हमारा कीड़ा है गैलेरिया मेलोनिल्ला। पूछा गया था किसमें, अभी वाले भैया UPPSC agriculture में ये पूछा गया था। आगे अगर हम लोग बात करें भैया क्यूबिकुला, क्यूबिकुला हमारा hind legs honey bee also known as auricle. जो भैया हमारे हनी बी के देखो, जो हनी बी हमारी होती है इसके पीछे वाले जो पैर होते हैं, जो पीछे वाले पैर होते हैं इनमें एक रूपांतरण हो जाता है। इससे, इसके कारण ये क्या करती है भैया, जिसे हम लोग बोलते हैं पॉलन बास्केट बोलने लगते हैं। क्या बोलते हैं, पॉलन बास्केट, यानी भैया पॉलन को कलेक्ट करने के लिए। तो भैया इसको हम लोग बोलते क्या है, ऑरिकल बोलते हैं या क्यूबिकुला बोलते हैं, ठीक है, दो नाम इसके, क्यूबिकुला या ऑरिकल बोलते हैं हाइंड लेग हनी बी के, ठीक है। द वर्ड इंटमोलॉजी भैया जो हमारा है दो शब्दों से मिलकर बना, इंटमोस प्लस लॉगोस। इंटमो मतलब इंसेक्ट, लॉगस मतलब डिस्कोर्स मतलब अध्ययन, इंसेक्ट का अध्ययन क्या कहलाएगा, इंटमोलॉजी। लॉजी जुड़ा इसका मतलब ग्रीक भाषा का शब्द है। क्लासिफिकेशन भैया क्या, फाइलम आर्थ्रोपोडा हमारा, फाइलम हमारा आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा मतलब भैया आर्थस प्लस पोडस, आर्थ मतलब भैया क्या ज्वाइंटेड, सेगमेंटेड, और पोडस मतलब लेग, मतलब भैया क्या हुआ सेगमेंटेड लेग, ये भी भैया ग्रीक भाषा का शब्द है। क्लास अगर बात किया जाए, दो भैया क्लासेस इसकी भैया इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन सी, एक तो हमारा हेक्सापोडा हाई है और दूसरी क्लास हमारी कौन सी क्लास हेक्सापोडा और भैया अरकनिडा। अरकनिडा और हेक्सापोडा agriculture के लिए इंपॉर्टेंट है। हेक्सापोडा की अगर बात करें भैया तो इसमें शरीर जो है इंसेक्ट का शरीर कितने तीन भागों में बटा होता है। एक तो भैया हमारा हेड होता है, दूसरा भैया थॉरेक्स होता है, तीसरा हमारा क्या एब्डोमेन होता है। एच टी ए याद रखना है आपको क्या, हेड थॉरेक्स एब्डोमेन। हेड में भैया कितने छः खंड होते हैं, थॉरेक्स में तीन खंड होते हैं, एब्डोमेन में भैया दस से ग्यारह। अगर टोटल पूछा जाए तो भैया कितने खंड होते हैं, बीस खंड होते हैं इंसेक्ट के शरीर के, ठीक है। यानी कीड़े में कितने खंड, बीस खंड होंगे अगर पूछा जाए। हेड के कितने खंड होते हैं, छः, थॉरेक्स के तीन और भैया दस से ग्यारह हमारे किसके एब्डोमेन के खंड होते हैं। अब भैया सत्तानवे परसेंट जो है पॉपुलेशन आर्थ्रोपोडा में किसकी, इंसेक्ट की है, यानी आर्थ्रोपोड्स में सत्तानवे परसेंट इंसेक्ट पाए जाते हैं। और विश्व में भैया मैक्सिमम अगर पूछा जाए कौन सी जनजाति पाई जाती है, यानी कौन से भैया फाइलम के लोग रहते हैं, इंसान कीड़े सब दुनिया भर का मिला के प्लांट वांट, तो भैया इंसेक्ट ही सबसे ज़्यादा रहते हैं। सबसे ज़्यादा विश्व में क्या है, इंसेक्ट हैं। आगे बात किया जाए व्हाट इज इंसेक्ट, इंसेक्ट होता क्या है। The insect are tracheate arthropod in which the body divided into the head, thorax and abdomen. कहने का मतलब भैया शरीर तीन भागों में बटा होगा किसमें, और दूसरी बात भैया सांस लेने के कौन सा अंग पाया जाता है, ट्रैकिया, इसीलिए इनको ट्रैकिएट बोला गया। A single pair of antennae is present in the head appears by the mandible. देखो हेड में क्या क्या पाया जाता है, हेड के अपेंडेजेस में एंटनी पाई जाती है एक जोड़ी, ठीक है, एक जोड़ी क्या मैंडिबल्स पाए जाते हैं जो दांत का काम करते हैं। मैक्सिली पाई जाती है एक जोड़ी जो भैया क्या, जो हमारा क्या आ, काम करता है किसका, मैक्सिली हमारी जो पाई जाती है किसका काम करती है, हाथों का, मतलब ये पकड़ने को, शिकार को पकड़ेंगे किससे, मैक्सिली से, और मैंडिबल से क्या करेंगे, दांत किसे काटेंगे, ठीक है। सेकंड पेयर आप भैया क्या fuse with the mandible and the labial and labrum. देखो लेब्रम, ब्रम, ब्रम याद है ना, लेब्रम और लेबियम, ये दो पाए जाते हैं एक एक, ठीक है। लेबियम हमारा क्या, नीचे वाला होंठ, और लेब्रम हमारा ऊपर वाला होंठ। ब्रम जब हम लोग बोलते हैं तो ऊपर वाले होंठ को नीचे लाके टच करवाते हैं, तो इससे याद रखना भैया क्या, लेब्रम, ब्रम हमारा क्या, ऊपर वाला होंठ। अपने माइंड में सेट करना है आपको क्या, ऊपर वाले होंठ को अपना आप नाम दे दे क्या, लेब्रम, और नीचे वाले को दे दें लेबियम। अभी दे दें भैया फटाक से लेब्रम और लेबियम, दस बार रिपीट करेंगे माइंड में याद हो जाएगा। Thorax carries three pair of the legs, usually one और टू पेयर और विंग्स। भैया थॉरेक्स जो हमारा होता है, थॉरेक्स ये हमारा मान लो देखो इंसेक्ट का चित्र एक बनाते हैं भैया, हालांकि उतने कलाकार तो हैं नहीं लेकिन फिर भी बना देते हैं आपके लिए, ठीक है। ये हमारा कुछ ऐसे इंसेक्ट बना है मान लो, ठीक है। तो ये हमारा जो है हेड हो गया, ठीक है। हेड में हमारा क्या एक जोड़ी आंख पाई जाएगी कंपाउंड। इसके अलावा भैया हमारा तोता बना जा रहा है यार, माउथ पार्ट पाए जाएंगे हमारे। इसके अलावा यहाँ पर मैंडिबल मैक्सिल सब पाया जाएगा। चलो आगे बात करो, छः खंड इसके होते हैं। अगर बात किया जाए भैया ये हमारा जो है थॉरेक्स, इसके तीन खंड होते हैं। पहले वाले को बोलते हैं प्रोथॉरेक्स, मीजोथॉरेक्स, मेटाथॉरेक्स, ठीक है। अब ये हर जोड़ी में एक एक जोड़ी पैर पाए जाते हैं। क्या पाया जाता है, हर में एक जोड़ी पैर पाया जाएगा तीनों खंडों में। तो पैर कितने हो गए, छः हो गए, तीन जोड़ी हो गए, ठीक है। एक जोड़ी यहाँ पर पंख पाया जाता है और एक जोड़ी यहाँ पर पंख पाया जाता है, यानी प्रो और मीजो के बीच में एक जोड़ी पंख, मीजो और मेटा के बीच में एक जोड़ी पंख, यानी दो जोड़ी पंख पाए जाएंगे, ठीक है। कहने का मतलब चलने वाले सारे भाग कहाँ पर हैं, थॉरेक्स में ही पाए जा रहे हैं, यानी चलने वाला काम सारा कहाँ से होता है, थॉरेक्स से होता है। तो भैया क्या लिख रहा है, तीन जोड़ी पैर और दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं। एब्डोमेन भी हमारा जो है क्या होता है, दस से ग्यारह खंड होते हैं, बाकी सारे अपेंडेजेस यानी उपांग इसी में पाए जाते हैं, जिससे भैया क्या है, श्वसन वाले और जितने भी चीज़ें सारी इसी में पाई जाती हैं। भैया post embryonic development rarely direct in the metamorphosis, किसके द्वारा होता है, मेटामॉर्फोसिस द्वारा भैया क्या होता है, पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट सारा होता है। द वाइडली एक्सेप्टेड क्लासिफिकेशन भैया किसका सबसे ज़्यादा माना जाता है, ए डी इम्स भैया एक साइंटिस्ट थे हमारे, क्या नाम था, ए डी इम्स। अब इम्स ने एक साइंटिफिक साइंटिफिकेशन भैया क्या किया, बंटवारा किया। अब ए डी इम्स भाई जो थे इन्होंने किया क्या एक्चुअल में, इन्होंने भैया क्या किया, उनतीस ऑर्डर्स में बांट दिया पूरे भैया क्लास इंसेक्टा को। क्लास इंसेक्टा को किसमें बांट दिया, उनतीस ऑर्डर्स में। अब भैया अगर समझा जाए उनतीस ऑर्डर को थोड़ा थोड़ा सा, हालांकि हमने डिटेल में पढ़ाया है, क्लास आप देख लेना क्लासिफिकेशन वाली, अगर आराम से समझना है इसको, इससे क्वेश्चन आपको मिल ही जाता है एक ना एक। तो भैया उनतीस इंसेक्ट हमारे ऑर्डर हैं। टोटल आर्डर अगर पूछा जाए कितने हैं, उनतीस हैं, जिसमें चार हमारे हैं जिनके पंख नहीं होते हैं, ठीक है। क्या होता है, चार के पंख नहीं होते हैं, पच्चीस के क्या होते हैं, पंख। तो भैया ये चार तो हमने कह दिए एपटेरिगोटा, और ये हमारे पच्चीस हो गए पटेरिगोटा, यानी दो भागों हमने बांट दिया सबसे पहले किसमें, पटेरिगोटा और एपटेरिगोटा में, ठीक है। तो हमारे ये चार आपको दिख रहे हैं जिनके पंख नहीं है। कौन से कौन से आपको बताए थे भैया, क्या आपके मस्ती है, तड़प सी मचेगी। जब आप लोग भैया पंख नहीं पाएंगे तो आपकी क्या होगी, सब इंसेक्ट के देखेंगे भैया पंख हमारे पंख नहीं, तो आपके मच जाएगी तड़प सी। तड़प सी मतलब भैया थाइसेन्यूरा, डिप्लूरा, प्लूट प्रोट्यूरा और कोलेम्बोला, ठीक है, थाइसेन्यूरा, डिप्लूरा, प्रोट्यूरा और कोलेम्बोला, ये हमारे क्या चार क्या है ऑर्डर हैं। प्रोट्यूरा में पाया जाता है टेल्सन फ्लाई, डिप्लूरा में जैपगिट्स, कोलेम्बोला में स्प्रिंगटेल्स और थाइसेन्यूरा में हमारी सिल्वर फिश पाई जाती है। ये इसका एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। सिल्वर फिश हमारा क्या होता है, एक प्रकार का इंसेक्ट है जिसके पंख नहीं पाए जाते, थाइसेन्यूरा में पाया जाता है। अब भैया इसके फीचर्स की अगर बात किया जाए तो प्रोट्यूरा जो हमारे होते हैं इसमें क्या एंटनी और आंखें पाई नहीं जाती, ना आँख पाई जा रही ना एंटनी पाई जाती है। इसके अलावा भैया मेटामार्फोसिस तो होती ही नहीं है। आगे बात की जाए डिप्लूरा की, तो भैया मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स इसमें नहीं पाई जाती, कुछ ना कुछ इसमें एब्सेंट है विचारों में है, मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स नहीं पाई जाएगी, ठीक है। इसके अलावा कोलेम्बोला में पूछा जाए एब्डोमेन में भैया क्या छः ही खंड होंगे भैया। इसके अलावा मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स इसमें भी नहीं पाई जाती है। इसके अलावा थाइसेन्यूरा अगर पूछा जाए, a pair of many segment of caeca, इसमें क्या सीकी पाई जाती है, ending in the segment of median process. कहने का मतलब है पंख तो किसी में नहीं पाए जाते। अगर पूछा जाए मेटामार्फोसिस किसमें नहीं पाई जाती तो आप बताएंगे प्रोट्यूरा में, मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स किसमें नहीं पाई जाती तो भैया डिप्लूरा और कोलेम्बोला में, और थाइसेन्यूरा में हमारे पंख नहीं पाए जाते सिल्वर फिश में, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो गए भैया, चार हो गए हमारे एपटेरिगोटा जिनके पंख नहीं पाए जाते हैं, और जनरली क्या है इनमें मेटामॉर्फोसिस एब्सेंट होती है, विंगलेस होते हैं। आगे बात किया जाए विंग्ड वाले, तो विंग्ड वाले भी हम दो प्रकार से बांट दिए, यानी पटेरिगोटा को भी हमने दो भागों में बांट दिया। एक को हमने कह दिया एक्सोपटेरिगोटा, एक को हमने कह दिया इंडोपटेरिगोटा। क्या कहा, एक्सो और इंडो, ठीक है। जो हमारे एक्सोपटेरिगोटा होते हैं इनमें भैया क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस इनकम्प्लीट होती है, यानी भैया एक्सो मतलब बाहर है, बाहर मतलब भैया क्या अधूरी रह जाएगी, बाहर की कहानी अधूरी रह जाती है, अधूरी हमारी क्या होगी भैया, ये हमारी अधूरी इसमें मेटामॉर्फोसिस यानी इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। इनकम्प्लीट जिसमें पाई जाएगी उसमें भैया क्या होगा, तीन ही भाग होंगे, यानी एक बनेगा, एक के बाद हमारा क्या बनेगा, सीधे सीधे निम्फ बनेगा, और निम्फ के बाद हमारा एडल्ट, ठीक है। तीन ही खंड पाए जा रहे हैं तो हमारा क्या इनकम्प्लीट होगा। अगर कंप्लीट जिसमें होगा उसमें क्या होगा भैया, एग बनेगा, एग के बाद लार्वी के बाद प्यूपी के बाद एडल्ट बनेगा, यानी चार स्टेजेस पाई जाएंगी। यानी इसमें भैया क्या होता है, जो हमारे एक्सो है इनमें क्या तीन स्टेज पाई जाती हैं। एक्सो बाहर वाले में भैया बाहर वाली के तीन हैं और अंदर वाली के भैया इंडो के कितने चार हैं, ठीक है। आगे बात किया जाए भैया तो इसके लिए फार्मूला आपको बताए थे भैया हम, क्या बताए थे, फार्मूला बताए थे, ठीक है। फार्मूला अगर ये सब डिटेल में पढ़ना है भैया तो इसके लिए आपको अलग से क्लास जो हम दिए हैं उसको आसानी से पढ़ लीजिएगा, पूरा पूरा फार्मूला से एक एक चीज़ को हम याद करवाए हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको हम बता देते हैं भैया ओडोनाटा हमारा फेम्यूरोपटेरा, ओडोनाटा, लेकोपटेरा, ग्राइलोब्लाइटेड, ऑर्थोपोडा, इसमें भैया आपका इंपॉर्टेंट हमारा क्या आर्थोपटेरा इंपॉर्टेंट है, जिसमें भैया क्या ग्रासहॉपर और लोकस्ट आते हैं। इसके अलावा फैस्मिडा में हमारा स्टिक एंड लीफ इंसेक्ट आते हैं। डर्मेप्टेरा में ईयरविंग्स, एम्बियोप्टेरा और डेक्टियोप्टेरम काकरोच। इंपॉर्टेंट कौन कौन हुआ, आर्थोपटेरा और भैया डेक्टियोपटेरा इसमें आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें भैया इसमें और भैया हमारा आइसोपटेरा, आइसोपटेरा जोरापटेरा, कहने का मतलब भैया हमारे जो टोटल टोटल भैया कितने सोलह ऑर्डर हैं जिनमें भैया क्या इनकम्प्लीट पाया जाता है और नौ ऑर्डर हमारे जिसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है। फार्मूला आपको क्या बताए थे भैया सोलह ऑर्डर का, देख लेते हैं। Good jet Is made by H P P company आपको बताए थे। ये 16 ऑर्डर याद करने का फार्मूला, सबका एग्जाम्पल बताने का तरीका बताए थे, यही सब इसमें भैया हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। आइसोपटेरा में टर्माइट आता है इंपॉर्टेंट हमारा, इसके बाद हेमी पटेरा में हमारे बग्स आते हैं, थाइसेनोपटेरा में थ्रिप्स आते हैं, ये हमारे क्या थे, इंपॉर्टेंट थे। अगर पूछा जाए कौन कौन इसमें इंपॉर्टेंट था तो आर्थोपटेरा में आपको बताए थे ग्रासहॉपर आता है और भैया क्या आता है, लोकस्ट आता है। इसके अलावा बताया आपको क्या भैया, टर्माइट किस में आता है, अगर पूछा जाए आपको टर्माइट किस में आएगा, भैया टर्माइट हमारा किस में आता है, ओडेंटोटर्मस ओबिसस उसका साइंटिफिक नेम होता है। आइसोपटेरा में हमारा टर्माइट आता है। हेमी पटेरा, देखो हेमी पटेरा हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। हेमी पटेरा में हमारा क्या होता है भैया, पाए जाते हैं बग्स, प्लांट बग हमारा कहीं किसी के पीछे बग लिखा दिख जाए किसमें आएगा, हेमी पटेरा में। अब इससे आपको पता क्या चलेगा अगर आप एक क्लासिफिकेशन जान जाते हैं। पहली चीज़ तो आप जान जाएंगे इनमें क्या होता है, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, ये चीज़ जान जाएंगे। इसका मतलब भैया इसकी डैमेजिंग स्टेज क्या होगी, निम्फ प्लस एडल्ट होगी, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था डैमेजिंग स्टेज का ना, तो निम्फ प्लस एडल्ट होगी। कैसे, जिसमें भी भैया हमारे जो इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस में होते हैं उसमें क्या निम्फ प्लस एडल्ट हमारा क्या होता है, डैमेजिंग स्टेज होती है। कहने का मतलब आप कैसे जानेंगे, देखो थ्रिप्स लिखा हो या किसी के पीछे बग लिखा हो, जैसे आप लोग पढ़ते हैं ना ये बग वो बग गंधी बग फलाना बग, तो किसी के पीछे बग लगा हो भैया, कोई हमारा क्या टर्माइट हो, ठीक है, किसी के पीछे हमारा क्या हॉपर लगा हो, तो ये सारे के सारे भैया हमारे क्या आएंगे इनकम्प्लीट में। अगर इनकी डैमेजिंग स्टेज पूछी जाए तो आप क्या बता देंगे, एडल्ट प्लस भैया निम्फ हमारा इसमें क्या अटैक करते हैं। अगर पूछा जाए इंडोपटेरिगोटा जिसमें हमारा क्या कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होगा, इसकी डैमेजिंग स्टेज अगर पूछा जाए भैया तो हमारा लार्वी ही अकेले अटैक करती है। सिर्फ एक दो इंसेक्ट ऐसे होंगे जिसमें लार्वी के साथ एडल्ट होगा, उनको आपको देखना पड़ेगा, बाकी सब में क्या सिर्फ लार्वी अकेले अटैक करती है, एडल्ट इसके नहीं अटैक कर पाते हैं। कहने का मतलब भैया इसमें कौन कौन आता है, हाइमेनोपटेरा हमारा जिसमें भैया मधुमक्खी वगैरह आती है, भैया इसमें पॉलन बास्केट पाई जाती है हाइंड लेग्स में, क्यूरोकोबिला बताए थे, लेपिडोपटेरा में बटरफ्लाई वगैरह सारे आते हैं, कोलियोपटेरा में भैया क्या हमारे बीटल्स वेवेल्स आते हैं, डिप्टेरा में ट्रू फ्लाइज आती हैं हमारी जो हाउस फ्लाई हमारी किसमें डिप्टेरा वगैरह में आएगी। इसके अलावा भैया हमारा मेकोपटेरा स्कॉर्पियन फ्लाई ये सब हमारे क्या, इसके अलावा ट्राइकोपटेरा कैडिस फ्लाई सेफेनोपटेरा फ्लाई, ये सारे आपको बताए थे हम। इंपॉर्टेंट में आपके क्या हाइमेनोपटेरा यानी मधुमक्खी वाला, लेपिडोपटेरा भैया जिसके पीछे कहीं भी मॉथ लिखा दिख जाए आपको, कितने सारे मॉथ्स आपने पढ़े होंगे, कितने सारी बटरफ्लाइज पढ़ी होंगी, अनार बटरफ्लाई फलाना बटरफ्लाई, सभी किसमें आते हैं लेपिडोपटेरा में। किसी के पीछे बीटल वीवल लिखा दिख जाए वो सब किसमें आएंगे, कोलियोपटेरा में आएंगे, ठीक है। इसके अलावा भैया क्या अगर ट्रू फ्लाई अगर किसी के पीछे लिखा दिख जाए तो हमारा क्या डिप्टेरा में आते हैं, ठीक है। आगे हम लोग अगर बात करें भैया अरेक्निडा, हमारा दूसरा क्लास बताए थे आपको अरेक्निडा, जिसमें भैया क्या चार जोड़ी पैर पाए जाते होंगे, आठ पैर पाए जाएंगे किसमें, या अरेक्निडा में। इसकी भैया खासियत होती है, इसमें जो हमारा शुरुआत वाला आपको बताए थे हेड और थॉरेक्स, ये दोनों क्या होते हैं एक में मर्ज हो जाते हैं, दोनों को मिला के हम लोग बोल देते हैं क्या सिफेलोथॉरेक्स, क्या बोल देते हैं सिफेलोथॉरेक्स बता देते हैं, ठीक है। हेड और थॉरेक्स मिलकर बना देते हैं सिफेलोथॉरेक्स। चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं, एंटनी पाई नहीं जाती, माइट टिक्स स्पाइडर इसके क्या है एग्जाम्पल है। लार्वी भैया जिसमें देखो लार्वी की बात किया जाए तो निम्फ किसमें बोलेंगे, तो निम्फ आपको बता दिए थे जितने भी हमारे क्या हेमी पटेरा वगैरह होंगे जिसमें भैया हमारे क्या इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है, सब में निम्फ कहेंगे। कैटरपिलर किसमें हम लोग कहते हैं लेपिडोपटेरन इंसेक्ट, जितने भी हमारे जिनके पीछे कहीं पर भी देखो याद करने का तरीका, किसी भी के भी पीछे मॉथ लिखा हो या बॉरर लिखा हो वो भैया क्या होगा लेपिडोपटेरा का होगा। और लेपिडोपटेरा में क्या होता है भैया कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, यानी अटैक कौन करेगा, सिर्फ इसकी लार्वी अटैक करेगी, कैटरपिलर अटैक करेगा, याद रखना। आगे अगर बात करते हैं भैया किसी के पीछे ग्रब लिखा हो, इसका मतलब भैया वो क्या कोलियोपटेरा का है या हाइमेनोपटेरा का है। ग्रब लिखा है इसका मतलब वो कोलियोपटेरा का है। अगर किसी के पीछे मैगट लिखा है इसका मतलब भैया वो क्या डिप्टेरा का है। आसानी से ये भैया आप चार याद कर लिए तो इससे आपको बहुत सारी चीज़ें तैयार हो जाएंगी। डेप्थ में देखना है तो क्लास आप इंटो की देख सकते हैं। टाइप ऑफ माउथ पार्ट्स भैया कई बार पूछा गया, बिटिंग एंड सेविंग भैया ग्रासहॉपर में पाया जाता है। पियर्सिंग भैया चुभाने और चूसने वाले किसमें पाए जाते हैं, मच्छर और एफिड में पाए जाते हैं। स्पॉन्जिंग टाइप हाउस फ्लाई में और साइफोनिंग टाइप बटरफ्लाई में। देखो स्पॉन्जिंग याद रखना, स्पॉन्ज स्पंज जैसा कौन भैया हाउस फ्लाई, और साइफोनिंग भैया बटरफ्लाई, कंफ्यूज मत होना, बटरफ्लाई में क्या साइफन जैसे हैं, कैसे साइफन, और भैया स्पंज स्पंज जैसे किसमें है, हाउस फ्लाई में है, ठीक है। इसके अलावा चबाने वाले भैया किसमें, हनी भी हमारी। इसके अलावा रेस्पिंग एंड सकिंग टाइप किसमें, रेप्टोरियल एंड सकिंग टाइप भैया किसमें, थ्रिप्स में पाए जाते हैं। इकोनॉमिक भैया डैमेज की अगर बात किया जाए तो आपको बताए थे डैमेज बाउंड्री जो हमारा होता है where the loss can be recognised, यानी जहाँ से हमको भैया नुकसान दिखना शुरू हो जाए वही हमारी क्या डैमेज बाउंड्री है, ठीक है। डैमेज बाउंड्री का जहाँ से नुकसान शुरू हो जाए, जहाँ से हमको कंट्रोल करने की जरूरत पड़ जाए, कंट्रोल मेजर जहाँ से शुरू कर दें वो हमारा इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल है। भाई इसके बाद हमारा आ जाता है इकोनॉमिक इंजरी लेवल। यहाँ पर भैया फसल बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है, ये भैया हमारा यहाँ पर क्या इसको हम लोग डैमेज थ्रेशोल्ड लेवल कहते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर हम लोग क्या सिर्फ केमिकल यूज कर सकते हैं, इसके अलावा और कोई कंट्रोल नहीं करेंगे। इसके अलावा जीपी जनरल इक्विलिब्रियम पोजीशन भैया, जो भैया एक क्षेत्र में एक इंसेक्ट की पॉपुलेशन नॉर्मली बनी रहती है हमेशा, उसे हम लोग उसका क्या जीईपी बोलते हैं, जनरल इक्विलिब्रियम पोजीशन बोलते हैं। क्रोनोलॉजी भैया कुछ इंटमोलॉजी की चीज़ें हैं जो फैक्ट में है। भैया आर एच पेंटर ने उन्नीस सौ इक्यावन में एक किताब लिखी थी जिसका नाम था insect resistant in the crop plant. Insect resistant in crop plant किसने लिखी थी, आर एच पेंटर ने लिखी थी, इसीलिए इनको father of host plant resistant माना जाता है। अगर पूछा जाए आपसे भैया होस्ट प्लांट रेसिस्टेंट के पप्पा कौन थे, तो आर एच पेंटर भाई थे। भैया spring silent spring Rachel Carson ने लिखी थी, शुरुआत जब आपको किए थे तब भी बताए थे, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। उन्नीस सौ बासठ में साइलेंट स्प्रिंग किसने लिखी थी, रैकेल कैरसन ने लिखी थी भैया, कई बार ये पूछी गई है। आगे अगर बात करें भैया Biological control of insect pest and weed, ये भैया किताब लिखी थी पॉल डी बैक ने 1964 में। कौन सी बायोलॉजिकल कंट्रोल किसका? इंसेक्ट पेस्ट और वीड्स का। किसने लिखी थी? पॉल डी बैक ने। आगे अगर बात करें डेवलपमेंट ऑफ फर्स्ट क्या फोटो स्टेबल पैराथ्रोइड कौन सा बना था? परमेथ्रिन हमारा भैया, पैरा पैराथ्रॉइड हमारा जो फोटो स्टेबल बना था कौन बना था? परमेथ्रिन बना था पहला। भैया जो एलकार हमारा हेलिकोवर्पा आर्मी जेरा पूछा गया है आपसे, किसके कंट्रोल के लिए? बालवर्म के के लिए। किसके लिए? ग्राम पॉड बॉरर के लिए हम लोग यूज करते हैं भैया। किसके लिए? ग्राम पॉड बॉरर के लिए यूज करते हैं हम लोग क्या? हेलिकोवर्पा आर्मी जेरा क्या है हमारा? हेलिकोवर्पा एनपीवी, यानी यही भैया क्वेश्चन आया था क्या? H C N P V आया था। क्या आया था? H V N P V हमारा भैया किसको कंट्रोल करने के लिए यूज होता है? क्वेश्चन आया था किसमें भैया? UPPSC में। यहीं से क्वेश्चन उठा लिया गया था, शॉर्ट फॉर्म में लिखा था भैया, तो आसानी से आप कर सकते हैं। देखो उसने लिखा था एच वी एन पी की एन पी वी, तो भैया ऐसे लिखा था, कहने का मतलब उसने क्वेश्चन में ही आंसर दे दिया था क्या? एच वी का मतलब भैया क्या? हेलिकोवर्पा आर्मी जेरा, ये sorry H A N P V, Helicoverpa armigera. Option में भैया दिया था ग्राम पॉड बॉरर, जिसका ये साइंटिफिक नेम होता है हेलिकोवर्पा आर्मी जेरा, तो भैया ग्राम पॉड बॉरर इसका सही होगा। आगे अगर हम लोग बात करें भैया development of first transgenic plant, कौन सा भैया पहला ट्रांसजेनिक प्लांट बनाया गया था? तो भैया बेल्जियम टेक बायोटेक्नोलॉजी कंपनी ने बनाया था पहली बार। किसका? मेंडुका सेवा का टोबैको में भैया बनाया गया था उन्नीस सौ सत्तासी में। यानी पहला जो हमारा भैया ट्रांसजेनिक बनाया गया था बीटी टोबैको बनाया गया था सबसे पहले, बीटी टोबैको हमारा बनाया गया था सबसे पहले भैया उन्नीस सौ सत्तासी में। अगर पूछा जाए भाई N C I P M national research centre for the integrated pest management भैया न्यू दिल्ली, दो बार भैया क्वेश्चन उन्नीस सौ अट्ठासी, सोचो एक ही पेपर में UPPSC के agriculture में एक ही पेपर में दो बार ये क्वेश्चन आया है। यानी एन सी I P M भैया का न्यू दिल्ली में भैया है, याद रखना दो बार एक पेपर में क्वेश्चन, यानी भैया पांच नंबर आपको एक लाइन से मिल जाते भैया, किसमें था उसमें। आगे बात करें भैया what is paste, भैया वो सारी चीज़ें जो क्या करें क्रॉप को नुकसान पहुंचाती हैं, क्या करती हैं क्रॉप को इकोनॉमिक डैमेज पहुंचाएं, वो सारी क्या कहलाएंगी? पेस्ट कहलाएंगे। यानी इकोनॉमिक लॉस पैदा करे क्रॉप को, वो हमारा क्या कहलाता है? पेस्ट कहलाता है। भैया पेस्ट हमारा इंसेक्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है, इंसेक्ट हो भी सकता है और पेस्ट मतलब इसके अलावा भी हो सकता है। जैसे चूहा हमारा क्या पेस्ट है लेकिन इंसेक्ट नहीं है। भैया देखो all insect are not pest, सारे के सारे इंसेक्ट पेस्ट नहीं होते हैं, ठीक है। सारे इंसेक्ट जैसे हमारा हनी बी, हनी बी हमारे लिए फायदेमंद है तो हमारे लिए क्या पेस्ट नहीं है, वो इकोनॉमिक लॉस नहीं पैदा करती, ठीक है। तो ये हनी बी हमारे लिए क्या पेस्ट नहीं है। अगर भैया बात किया जाए all pest are not insect, कहने का मतलब जितने भी पेस्ट होते हैं सब इंसेक्टे नहीं होते हैं, उसके अलावा भी पेस्ट हो सकते हैं। जैसे चूहा भी हमारा पेस्ट है भैया, हमारा क्या माइट भी पेस्ट है, सारे के सारे इंसेक्ट नहीं होते। वीड भी हमारे पेस्ट होते हैं। कैटेगरी ऑफ पेस्ट की अगर बात किया जाए तो भैया के पेस्ट हमारे, अगर भैया क्या हो, मोर सेवर डैमेजिंग पेस्ट हमारा के पेस्ट कहलाता है, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता हो। कहने का मतलब इसकी जनरल इक्विलिब्रियम पोजीशन क्या है, डैमेज बाउंड्री और ईआईएल के ऊपर होती है, यानी इकोनॉमिक इंजरी लेवल के भी क्या ऊपर निकल जाती है, वो हमारे क्या के पेस्ट कहलाते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होते हैं। मेजर पेस्ट जिनकी भैया जनरल इक्विलिब्रियम क्या इकोनॉमिक इंजरी लेवल के पास होती है, ये भी हमारे नुकसानदायक पेस्ट होते हैं, सकिंग पेस्ट इसमें आते हैं। के पेस्ट में भैया cotton bollworm, diamond back moth और ग्राम पॉड बोरर यानी हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा, यही हमारे क्या हैं भैया बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हैं। आगे बात किया जाए माइनर पेस्ट, भैया ये कम नुकसानदायक होते हैं माइनर पेस्ट। माइनर पेस्ट की अगर बात करें भैया हम लोग तो जनरल इक्विलिब्रियम पोजीशन हमारा इसकी क्या होती है, ये ई I L और डैमेज बाउंड्री के बीच में होती है, यानी के बीच में अटकी, लाइज बिटवीन मतलब भैया क्या दोनों के बीच में है ई I L और डैमेज बाउंड्री के। भैया इसमें कौन कौन से आते हैं, थ्रिप्स, माइट्स और भैया शुगर केन मिलीबग इसमें आता है, बहुत ज़्यादा नुकसानदायक नहीं है। रेगुलर पेस्ट कहने का मतलब भैया हमारे जो लगातार भैया स्पेसिफिक किसी सीजन में लगते हैं, सीजनल क्रॉप में, ठीक है, जैसे राइस स्टेम बोरर जब राइस लगाओगे तभी आकर लगेगा, तो ये हमारे क्या रेगुलर पेस्ट होते हैं, उसी क्रॉप में आकर लगते हैं। स्पोरेडिक पेस्ट हमारे क्या होते हैं भैया, population of insect is negligible, यानी भैया नगण्य इनकी क्या पॉपुलेशन होती है, सर्टेन एयर फेवरेबल एनवायरनमेंट इनको मिल जाए भैया तो कभी कभी ये इकोनॉमिक इंजरी लेवल और डैमेज बाउंड्री को पार कर सकते हैं, स्पोरेडिक पेस्ट कहलाते हैं। पोटेंशियल पेस्ट भैया ये इकोनॉमिक डैमेज कभी कॉज नहीं करते, the general equilibrium position damage boundary और ईआईएल कभी भी पार नहीं करती, चाहे इनको कितनी भी क्या हम लोग फेवरेबल कंडीशन दे दें तो पोटेंशियल पेस्ट कभी भी क्या नुकसानदायक नहीं हो पाते, इकोनॉमिक इंजरी लेवल पार नहीं कर पाते, ठीक है। जैसे इसमें स्पोडोप्टेरा ल्यूटेरा, आर्मी वार्म, ये सब भैया बहुत कम गिनती में ही रहते हैं। आईपीएम हम लोग देख लें अब, आईपीएम भैया क्या ब्रॉड इकोलॉजिकल अप्रोच है, कहने का मतलब भैया हमको क्या करना है, यहाँ पर मिनिमाइज करना है पेस्ट पॉपुलेशन को और भैया इकोनॉमी को, इकोलॉजी को भी डैमेज नहीं करना है। आईपीएम हमारा यही सिखाता है हमको। कंपोनेंट ऑफ आईपीएम भैया सबसे पहले हम लोग क्या करें, कल्चरल मेथड कर लें। कल्चरल मेथड में हम लोग क्या करते हैं, कुछ भैया प्रैक्टिस करेंगे, जैसे हम लोग क्या करेंगे क्रॉप रोटेशन का यूज करेंगे, जिससे मान लो भैया जो हमारा सीरियल्स में लगने वाला कोई इंसेक्ट है, तो मान लो हमने धान लगाया, धान के बाद हम गेहूँ लगाए, गेहूँ के बाद धान, धान के बाद गेहूँ, तो इससे इस पे पहुँच जाएगा, इससे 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 इस पे, तो कहने का मतलब उनकी क्या लगातार कंटिन्यूटी बनी रहेगी। लेकिन अगर हमने धान लगाया, उसके बाद हमने कोई दाल लगा दी, और दाल के बाद फिर हमने कुछ भैया क्या किया, कोई सीरियल लगाया, तो यहाँ पर जो हमारा दाल होगा ये क्या करेगा, क्रॉप रोटेशन का काम करेगा। इसके कारण भैया इंसेक्ट हमारा क्या हो जाएगा, सर्वाइव नहीं कर पाएगा। गहरी हम लोग जुताई कर दें गर्मी में, इससे क्या होगा भैया, इंसेक्ट के अंडे वंडे या फिर सारे इंसेक्ट क्या होंगे, धूप में खुलकर सामने आ जाएँगे, जिससे भैया क्या होगा, उनकी डेथ हो जाएगी। तो डीप प्लोइंग कर सकते हैं। क्लीन कल्टीवेशन भैया क्या करें, लास्ट टाइम जो हमारी फसल थी उसको पूरे तरीके से साफ कर दें, साफ कर देंगे, इससे भैया क्या होगा, इंसेक्ट हमारे नहीं लग पाएंगे। यूज ऑफ ट्रैप क्रॉप, हम लोग क्या करें भैया, ट्रैप क्रॉप का प्रयोग करें। जैसे भैया हम लोग क्या करते हैं, sowing okara in the cotton crop, भिंडी को लगा देते हैं भैया कॉटन के चारों ओर। कॉटन पे हमारा जो भैया बालवर्म मतलब लगने वाला बालवर्म होता है वो भिंडी को खा लेगा, कॉटन को छोड़ देगा, कॉटन हमारी पूरी तरीके से बच जाएगी। तो हमारा क्या कहलाता है, ट्रैप क्रॉप कहलाता है। ठीक है, आगे बात करें प्रूनिंग एंड थिनिंग, भैया हम लोग कटाई छटाई करते रहेंगे, इससे क्या होगा भैया, विगर प्लांट नहीं होगा तो हमारे पेस्ट कम लगेगा। ग्रोइंग रेसिस्टेंट प्लांट वेराइटीज़, भैया रेसिस्टेंट प्लांट वेराइटीज़ उगा लेंगे, सारे हमारे क्या कल्चरल मेथड हैं, जैसे हम लोग क्या सुरक्षा उगा लें जो हमारी क्या गाल में जिसमें नहीं लगता है। ठीक है, आगे बात करें हम लोग मैकेनिकल मेथड, मैकेनिकल जिसमें किसी ना किसी मशीन का यूज करते हो मैकेनिकल मेथड कहलाता है। हाथ से पकड़कर बाहर कर दो, सेकिंग बीटिंग एंड ब्रांचिंग, भैया क्या करें भैया जो हमारी टहनी है उसको पकड़ के हिला दें, पीट दें, तो भैया ये हमारा क्या, इससे हमारे अंडे वंडे गिर के फूट जाएंगे उनके। ठीक है, बाइंडिंग हमारा क्या करते हैं हम लोग, बाइंडिंग कर देते हैं। प्रिवेंट क्लाइंबिंग, मैंगो मिलीबग में हम लोग क्या करते हैं भैया, यहाँ पर भैया बैंड बांध देंगे, इस बैंड को बांध देंगे, जो फीमेल मैंगो मिलीबग होती है वो हमारी क्या चढ़ नहीं पाएगी, यहाँ से चढ़ेगी, यहाँ पर भैया क्या बैंड लगा होगा उसी में चिपक जाएगी, आगे बढ़ ही नहीं पाएगी, तो भैया नुकसान ही नहीं पहुँच पाएगी। तो चढ़ने वाले इंसेक्टों पे हम लोग बैंडिंग कर सकते हैं। वायर गेज स्क्रीन, भैया तो हमारा प्रोटेक्ट फ्रूट क्रॉप बॉरर को कंट्रोल करने के लिए क्या वायर गेज का यूज करते हैं। ट्रेंच डिगिंग, गड्ढे वड्ढे खोद देंगे, इससे हमारा क्या जो बहुत कम उड़ पाते हैं, कूद कूद के काम चलाते हैं, वो गड्ढे में गिर जाएंगे तो उतना ऊंचे तक कूद नहीं पाएंगे। तो भैया लार्वी के कंट्रोल करने के लिए हम लोग किसको, लोकस्ट को कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या ट्रेंचेज खोदते हैं जब भैया बड़ी मात्रा में वो आते हैं। ट्रैपिंग हम लोग कर दें, इसके अलावा भैया ट्रैप में कौन कौन सा, लाइट ट्रैप लगा दें, bait trap, sticky trap, pheromone trap आपको सारे बता दिए थे। लाइट ट्रैप भैया कुछ लाइट से अट्रैक्ट होने वाले कीट होंगे उनके लिए लाइट ट्रैप लगा देंगे, कुछ भैया फीमेल की खुशबू से अटैक करेंगे तो उनके लिए फेरोमोन ट्रैप लगा देंगे। ये सब हमारे क्या भैया ट्रैपिंग सिस्टम है, इसमें किसका यूज कर रहे हैं, मशीन का, इसलिए मैकेनिकल है। देखो भैया याद रखना, ट्रैप क्रॉप हमारी किस में आती है, कल्चरल में, जबकि ट्रैपिंग किस में आती है, मैकेनिकल में, क्योंकि इसमें मशीन का यूज कर रहे हैं और उसमें हम लोग कल्चर का यूज कर रहे हैं। फ्लडिंग एंड ड्रेनेज भैया क्या, बाढ़ भर, पानी भर के क्या ज़मीन से पानी निकाल दें तो हमारा इससे क्या होगा, अंडे वंडे सब मिट्टी के अंदर नष्ट हो जाएंगे। इसके अलावा बात करें फिजिकल मेथड, फिजिकल में हम लोग टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, इन सब का चीज़ों का यूज करें, रेडिएशन का यूज करें, फ्लेम का, आग का यूज करें, तो हमारा क्या फिजिकल मेथड हो जाएगा। ड्राइंग ऑफ ग्रेन, भैया हमको सुखा के रखना है अपने क्या ग्रेन्स को स्टोरेज में। जब भैया इसमें ये वाला इंपॉर्टेंट आपका, सीरियल्स को स्टोर करने के लिए 12% से कम मॉइस्चर, ऑयल सीड को स्टोर करने के लिए 8% से कम मॉइस्चर हमको रखनी चाहिए। दोनों इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना बहुत ज़रूरी है।
करें भैया तो हमारा लीगल कंट्रोल की हम लोग बात करें, adopt various quarantine measures at the various frontier area of country, ठीक है। कहने का मतलब भैया हमारा क्या लीगल कंट्रोल हमारा क्या, इसके लिए भैया क्या सरकार ने भी कुछ नियम बनाए हैं कि भैया कुछ रोग जो हमारे हैं, जो एक क्षेत्र में कुछ कीड़े जो हमारे एक क्षेत्र में लगते हैं तो उनका भैया क्या ट्रांसमिशन दूसरी जगह पर ना हो पाए, इसलिए हम लोग क्या क्वारंटीन एक्ट हम लोग बनाए थे कब, 1912 में आपको बताए थे। बायोलॉजिकल कंट्रोल की अगर बात करें भैया हम लोग, तो भैया बायोलॉजिकल कंट्रोल में हम लोग क्या पैरासिटॉइड प्रीडिएटर या पैथोजेंस का यूज कर लेंगे। कहने का मतलब पैरासिटॉइड मतलब जो दूसरे के अंडे खा लेता हो, प्रीडिएटर जो दूसरे को खा ही लेता हो, पैथोजन जो दूसरे के ऊपर रोग लगा देता हो, ऐसी चीज़ों का यूज करेंगे जो इंसेक्ट के ऊपर ये सब नुकसान पहुंचाता हो, तो बायोलॉजिकल कंट्रोल। पैरासिटॉइड है, parasitoid is special kind of parasite होता है जो ऑफन क्या करता है सेम साइज होस्ट के आकार का ही होता है, क्या करता है developing the free living adult पर डेवलप हो जाता है। Example of some parasitoid, egg parasitoid हमारे क्या ट्राइगोडर्मा होते हैं, ट्राइगोग्रामा बाइकोलोराटा हमारा क्या ट्राइगोग्रामा हमारा क्या होता है, ये हमारा एग पैरासिटॉइड होता है। किस पे लगता है भैया ट्राइगोग्रामा, तो भैया लार्वी पैरासिटॉइड में हमारा कंपलेस्टिनोडिस सेटेसिया स्पीसीज और भैया ब्रैकन हेबेटर, ठीक है, कंपोलेटिस और क्लोराइड, कंपो कंपोलेटिस क्लोरिडी और कोटेशिया और इसके अलावा ब्रैकन हेबेटर, ये हमारे क्या भैया होते हैं, हमारे एग पैरासिटॉइड लार्वी पैरासिटॉइड होते हैं। इसके अलावा हाइमेनोपटेरा और डिप्टेरा में हम लोग ज़्यादातर इनको यूज़ करते हैं। प्रीडिएटर भैया जो परभक्षी दूसरे को खा ही ले, बात करें भैया लेडी पर लेडी बर्ड बीटर मतलब कोकिन्ना कोकिनेल्ला स्पेटम पुनक्टाटा, कहने का मतलब भैया क्या कोकिनेल्ला भैया हमारा कोकिनेल्ला सेप्टम, देखो कोकिनेल्ला सेप्टम पुनक्टाटा, ठीक है, पुकटाटा लिखा है, पुनक टाटा होता है, P U N C T A T A होता है पुनक टाटा। ये हमारा क्या करता है भैया दूसरे कीड़ों को ही खा लेता है। लेस विंग्स भी हमारे यही काम करते हैं। इसके अलावा सिरफिड फ्लाई भी हमारे यही काम करते हैं, लेकिन ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है लेडी बर्ड बीटल हमारा क्या कोकिलना सेप्टम पुनक्टाटा हमारा क्या प्रीडिएटर होता है। क्लासिकल कंट्रोल की अगर बात करें भैया, the searching, importing and the colonizing the dispersal of the natural enemy को हम लोग ढूंढ कर लाएं, उसका यूज करें सीधे सीधे खत्म करने के लिए। माइक्रोबियल कंट्रोल की अगर हम लोग बात करें तो भैया कुछ वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, फंजाई, इनका सबका यूज कर ले हम लोग कंट्रोल करने के लिए, तो उसे हम लोग माइक्रोबियल कंट्रोल कहते हैं। स्टर्न हांस ने ये तकनीक खोजी थी कब, उन्नीस सौ उनचास में। किसने, स्टर्न हांस ने। एगस्टिनो बैसी को सबसे पहले भैया इंसेक्ट पैथोलॉजी के पापा माना जाता है। किसको, अगर किसको, अगस्तिनो बासी। तो अगस्टिनो बासी क्या कहलाते हैं, इंसेक्ट पैथोलॉजी के पप्पा कहलाते हैं। Virus infested and bacteria infested की बात किया जाए भैया, जो हमारे वायरस होते हैं क्या, infest the larvae stop feeding, ये लार्वी की फीडिंग को रिड्यूस कर देते हैं, ये क्या कर देते हैं, वायरस तो एकदम खत्म कर देते हैं। Larvae turn into pinkish colour की हो जाती है अगर भैया वायरस का प्रयोग करेंगे तो पिंक या व्हाइट कलर की हो जाएगी, यहाँ पर भैया डार्क ब्लैक हो जाती है अगर हम लोग बैक्टीरिया का यूज करते हैं। Larvae become flaccid skin flagella and the rupture, इनकी क्या स्किन है भैया, क्या हम लोग अगर वायरस का यूज करें तो स्किन उनकी क्या लार्वी की रैप्चर कर जाएगी। यहाँ भैया क्या होगा, फ्लूइड का डिस्चार्ज होगा एनस से और माउथ से, इसे हम लोग बोलते हैं सेप्टिसेमिया डिजीज। सेप्टिसेमिया डिजीज इसे हम लोग बोलते हैं ब्लड पॉइजनिंग। कहने का मतलब भैया वो क्या करेंगे भैया, एनस से और मुंह से भैया क्या खून की बेचारे उल्टियाँ करेंगे इंसेक्ट, उनको जब हम क्या बैक्टीरिया करवाएंगे। और वायरस तो भैया बहुत खतरनाक, उससे तो भैया क्या उनकी पूरी पूरी क्या जो त्वचा होती वही क्या फट जाती, रैप्चर कर जाती पूरी पूरी। Larvae crawl top of the plant and hang upside down by the prolong the symptom tree top disease भैया इसके कारण भैया। और इसके अलावा नर्वस सिस्टम पर अटैक करता है हमारा क्या बैक्टीरिया। अगर बात करें बायोलॉजिकल कंट्रोल की तो भैया ये एनवायरमेंटली सेफ भी है, कोई इसके नुकसान नहीं है, साइड इफेक्ट नहीं है, फायदे फायदे हैं भैया। अगर नुकसान की बात करोगे तो कंट्रोल क्या करता है, स्लोली करता, बस यही एक इसका खास नुकसान है। और टेक्नोलॉजी की ज़रूरत हमको ज़्यादा पड़ती है। Since the method depend on environmental factor failure can't be avoided, भैया फेल्योर कभी भी नहीं होगा क्योंकि ये एनवायरमेंटल फैक्टर पर भैया क्या हमारा होता है। आगे बात करें जेन-, genetic control, sterile insect control और भैया क्या स्टेराइल इंसेक्ट रिलीज मेथड। कहने का मतलब हम लोग जब क्या करेंगे, कीड़े को क्या कर दें, बांध कर दें, वो बच्चे ही ना पैदा कर पाए, तब भैया वो क्या होगा, अपने आप कंट्रोल हो जाएगा। कुछ होंगे थोड़ा बहुत खाएंगे पिएंगे मर जाएंगे, ठीक है। केमिकल कंट्रोल की अगर हम लोग बात करें भैया तो ऑर्गेनोक्लोरिन्स में हमारे इंडोसल्फान जिसे हम लोग थायोडान बोलते हैं, डाइकोफॉल जिसे हम लोग कैल्थेन बोलते हैं, ऑर्गेनोफॉस्फेट में हमारे कुछ आते हैं डाइक्लोरोवास जिसे वेपोन नाम से बेचते हैं, मोनोक्रोटोफास हमारा किस नाम से, नुआक्रोन नाम से बिकता है, मैलाथियन साइथियन से, डेमेथॉन रोगोर से। भैया ये पूछा गया क्वेश्चन है किसका, हमारा टीजीटी का, डायमेथोएट को हम लोग रोगोर बोलते हैं। तो आपको इनके क्या है भैया ट्रेड नेम याद करने किसका कौन सा है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्विनालफॉस यानी एकालक्स भैया, और इसके अलावा भैया थिमेट हमारा फोरेट। कुछ इंपॉर्टेंट ही आपको बता देते हैं, वही आप याद कर लोगे, काम चल जाएगा। ये तो दोनों याद करने पड़ेंगे, ऑर्गेनोफॉस्फेट की दो ही लिखें इसमें, थायोडान और कैल्थेन। इसमें आपको ऑर्गेनोफॉस्फेट्स में आपको बता दें भैया, आपको याद कौन कौन सा करना है, मोनोक्रोटोफास को हम लोग बोलते हैं नुआक्रॉन, इसके अलावा मैलाथान को सिथियन और डिमेट्रॉन को भैया रोगोर बोलते हैं। इसके अलावा क्विनालफॉस को हम लोग बोलते हैं एकालक्स और फोरेट को बोलते हैं थिमेट। ये हमारे भैया इतने चार ठो इंपॉर्टेंट पांच ठो हैं, इनको याद कर लो आप। आगे बात करें कार्बामेट की, तो कार्बामेट में आपको कौन सा याद करना भैया, एल डी कार्ब को हम लोग बोलते हैं टेमिक, और इसके बाद भैया कार्बोफ्यूरान फ्यूराडान आपको याद करना है। आगे अगर हम लोग बात करें भैया कुछ हमारे रोडेंटिस रो, रोटेनॉन जो हमारे इंसेक्ट भैया प्लांट ओरिजिन से बनते हैं बॉटनिकली, जैसे रोटेनॉन हमारा क्या प्लांट ओरिजिन से बनता है, जड़ से बनता है किसकी, लोंको कार्पस की जड़ से बनता है हमारा रोटेनॉन। पायरेथ्रम हमारा बनता है किससे भैया? क्राइजेंथेमम से बनता है, फ्लावर से, ठीक है। एजरडेक्टिका नाम ही से पता चल रहा है, एजरडेक्टिका इंडिका यानी नीम से बनेगा। निकोटीन मतलब तंबाकू से बनेगा, ठीक है। तो ये हमारे क्या प्लांट से बनने वाले इंसेक्टिसाइड है। रोटेनॉन किससे बनता है भैया? लोनको कार्पस, ये कही तो आपको याद करना है, लोनको कार्पस से बनता है हमारा रोटेनॉन। पायरेथ्रम आपको पता चल जाएगा, पायरेथ्रम मतलब भैया क्राइजेंथेमम से बना है, सफ़ेद फूल होते क्राइजेंथेमम के हमारे, उन्हीं से बनता है पायरेथ्रम। अजरडेक्टिका भैया आपको पता चल जाएगा, अजरडेक्टिकिन्स मतलब अजरडेक्टिका इंडिका मतलब नीम से बना है। निकोटीन मतलब तंबाकू से बना है, निकोटियाना स्पीसीज आपको नाम से पता चल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा भैया आपके कुछ खास यहाँ पर नहीं है, insect from the animal origin ये कुछ खास नहीं आपके हैं, अगर कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो हम आपको बताते चलेंगे। ये भैया ट्रेड नेम आपको बताए थे, यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप चाहें तो एक साथ याद कर सकते हैं, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें भैया, ज़्यादा नीचे चले आए यार। अब अगर हम लोग बात करें भैया क्या प्लांट प्रोटेक्शन इक्विपमेंट की, तो डस्टर हमारा प्लांट प्रोटेक्शन इक्विपमेंट होता है। इसमें भैया फैन या ब्लोअर पाया जाता है जिसे हम लोग हॉपर कहते हैं, जिससे भैया क्या धार निकलती है। भैया ये हमारा क्या डस्टर में पाए जाते हैं, फैन ब्लोअर या हॉपर, ठीक है। कंटेनर को हम लोग बोलते हैं हॉपर। फैन या ब्लोअर से हमारा क्या होता है भैया, आगे जो नोजल लगी होती है उससे भैया निकलता है। एयर ब्लास्ट के सिद्धांत पर काम करता है, किसके? एयर ब्लास्ट के, हवा के झोंके के सिद्धांत पर ये काम करता है। The efficiency of dusting ten times more than the spraying. Spraying से भैया ज़्यादा फायदा हमारा क्या डस्टिंग से होता है। स्प्रेइंग की बात करें, स्प्रेयर्स में हमारा क्या होता है, डस्टर देखो हमारा क्या काम करते हैं भैया, जो सूखी पाउडर होता है उसको बुरकाव करने के काम आते हैं। स्प्रेयर हमारा लिक्विड के में काम आएंगे, ठीक है। इसमें भैया अलग अलग साइज है, ये आपको याद करना पड़ेगा। स्मोक भैया हमारा क्या जीरो पॉइंट, देखो जब आपका zero point zero zero one से जीरो पॉइंट वन हो तो इसे हम लोग बोलते हैं स्मोक यानी धुआं, ठीक है। इसके अलावा भैया अगर फॉग की बात करें, एक से पचास माइक्रॉन होगा या तो हमारा फॉग कहलाएगा, पचास से डेढ़ सौ माइक्रॉन मिस्ट कहलाता है, सौ से चार सौ हमारा फाइन स्प्रे और चार सौ से ऊपर वाला हमारा कोर्स स्प्रे होता है। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। ऐसे ही क्वेश्चन भैया क्या पेपर में उठाए जाते हैं कंफ्यूज करने के लिए। स्मोक zero point zero zero one से जीरो पॉइंट वन, फॉग एक से पचास, पचास से डेढ़ सौ मिस्ट, सौ से भैया चार सौ तक हमारा फाइन स्प्रे और कोर्स स्प्रे हमारा क्या चार सौ से ज़्यादा होगा तब कहलाएगा। आईपीएम की अगर बात किया जाए राइस में हमारा, तो भैया देखो बताए थे आपको ईटीएल, हम सबका अलग अलग ईटीएल होता है। राइस जैसे राइस हिस्पा में एक से दो एडल्ट पर हिल होगा तो भैया क्या ब्राउन प्लांट हॉपर में पाँच से दस हॉपर पर हिल होगा तब ईटीएल माना जाएगा। पता है सबका अलग अलग होता है। Avoiding use of extra nitrogen which increase the population of brown plant hopper. अगर हम नाइट्रोजन का ज़्यादा यूज कर देते हैं तो हमारा क्या ब्राउन प्लांट हॉपर बढ़ जाता है। अगर altering wetting of the drying BPH को कंट्रोल करने के लिए हम लोग यूज कर देते हैं। अवॉइडेड क्लोज प्लांटिंग बीपीएच को कंट्रोल करने में फायदेमंद रहता है। Passing of the row crops and damaging water case for worms, ठीक है। Using the light trap, light trap का यूज हम लोग BPH, green plant hopper, stem borer सबके लिए कर सकते हैं। इसके अलावा क्लिपिंग है और द सीडलिंग टिप हमारा राइस हिस्पा थ्रिप्स और येलो स्टेम बॉरर के लिए करते हैं। नीम कर्नल सीड का हम लोग किसके लिए यूज करते हैं, ईयर हेड बग के लिए यूज कर देते हैं, जिसमें फिफ्टी परसेंट क्या नीम ऑयल लगा होता है, ठीक है। सबका अलग अलग आपका क्या आईपीएम है कॉटन के लिए। तो भैया ये फसल अलग अलग लिखा हुआ है, अब इसके साइड सबके अलग अलग कीड़े पढ़ाने का तो टाइम अपने पास है नहीं, ठीक है। अगर आगे कुछ इंटो का बचा है तो आज कवर करवा देते हैं, क्रॉप्स पढ़ाने का कोई मतलब नहीं निकलेगा, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है तो क्रॉप्स इंसेक्ट के सहित हम लोग कब कहाँ पर पढ़ाया आपको क्लास में पढ़ाया, वो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा अगर आप उसको कर लेते हैं तो, ठीक है। यहाँ पर भैया एक साथ में कुछ कीड़े लिखे हैं, rice weevil, Sitophilus oryzae, scientific name और उनके ऑर्गन प्लेस, ठीक है। आगे अब हम लोग बात करें भैया हमारा जो है कोलियोपटेरन इंसेक्ट सिटोफिलस ओराइजी, ये भी कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं अपना, ठीक है, क्योंकि इंसेक्ट अगर एक एक पढ़ाना शुरू किया तो बहुत ज़्यादा टाइम उसमें जाएगा, एक एक इंसेक्ट को आपको डिटेल में पढ़ाने में बहुत टाइम जाएगा, उतना टाइम अपने पास बचा नहीं है, ठीक है। तो इंटो का आज हमारा कवर हो गया, कल हम जो है आपको पैथो कवर करवा देंगे, ठीक है। तब तक आपका पी पीजीटी वाला होगा, तब तक आपका सुंडा हम फाइनली ख़त्म करवा देंगे, ठीक है। आप लोग बस रिवीजन करते रहिए, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।